Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहाँ पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाली स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। आने वाले कल के आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स को मेरा नमस्कार। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। गाइस स्टार्ट करेंगे हम लोग पेपर वन के पहले टॉपिक से। तो देखिए यहाँ पर तुलु भाषा की हम लोग थोड़ी सी हिस्ट्री को समझेंगे, इसके इतिहास को जानेंगे। और आज की डेट में डिमांड की जा रही है कि तुलु भाषा को official language का दर्जा जो है वो मिल जाए, तो इस पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो तुलु भाषा को संविधान की, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आठवीं अनुसूची, एट्थ शेड्यूल, इसमें शामिल करने के लिए, और कर्नाटका ध्यान में रखना है और आपको केरल ध्यान में रखना है कि कर्नाटका और केरला आपको ध्यान में रखना है कि यहां पर इसको जो है वो official language का स्टेटस जो है वो देने की डिमांड जो है वो जोर पकड़ती जा रही है, इसकी मांग जोर पकड़ती जा रही है। तो याद रखिएगा केरला और कर्नाटका के अंदर तुलु भाषा को official language बनाने की डिमांड हो रही है और कहा जा रहा है कि तुलु भाषा को हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आठवें शेड्यूल के अंदर जो है वो शामिल कर लिया जाए।
आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएंगे कि, कि आठवें शेड्यूल के अंदर कौन सी कौन सी भाषाएं हैं, राइट, और अभी लेटेस्ट किस भाषा को ऐड किया गया है आठवें शेड्यूल में और कब किया गया है, तो ये चीज आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएंगे। तो देखिए तुलु भाषा के बारे में हम लोग जानते हैं तो तुलु एक द्रविड़ भाषा है, आपको ध्यान में रखना है, द्रविडियन लैंग्वेज है ये, और जिसे ज्यादातर कहां पर ये भाषा बोली जाती है तो कर्नाटका के दो तटीय जिलों में, दो कोस्टल डिस्ट्रिक्ट हम लोग को कर्नाटका की देखने को मिलती है, दक्षिण कन्नड़ और उडुपी, राइट, दक्षिण कन्नड़ और उडुपी जो कर्नाटका के अंदर है, और कसारगोड डिस्ट्रिक्ट जो हमें देखने को मिलती है केरला के अंदर, तो यहाँ पर ये वाली लैंग्वेज द्रविड़ भाषा जो है वो तुलु बोली जाती है। तो केरला और कर्नाटका आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पर तुलु भाषा बोली जाती है, ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। और वर्ष 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार भारत में तुलु भाषी लोगों की संख्या अठारह लाख छियासी हजार चार सौ सत्ताईस हमें देखने को मिलती है। Eighteen lakh forty six thousand four twenty seven जो लोग हैं वो तुलु भाषा बोलते हैं। ये 2011 की सेंसस के थ्रू हमें पता लगा है। इसके अलावा देखो गाइस, रॉबर्ट कैल्डवेल जो है गाइस, तो ये 1814 से लेकर 1891 के पीरियड में हमें देखने को मिले थे। इनकी किताब है एक a comparative grammar of the Dravidian और South Indian family of languages. तो इसमें मेंशन्ड है कि जो तुलु भाषा है ये द्रविडियन फैमिली की जो लैंग्वेजेस हैं उनमें सबसे डेवलप भाषा है ये। तो ये पॉइंट आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके अलावा तुलु की बात करें गाइस, तो तुलु भाषा के हम अंदर हम लोग को रिच ओरल लिटरेचर ट्रेडिशन देखने को मिलते हैं, जहां पर फोक सॉन्ग के फॉर्म्स हैं जैसे कि पदाना, और ट्रेडिशनल फोक थिएटर्स जैसे कि यक्षगान हमें देखने को मिलते हैं। तो यक्षगान के बारे में भी और हमें ये फोक सॉन्ग का फॉर्म है एक पदाना, तो इसके बारे में भी जो है वो तुलु के ओरल लिटरेचर ट्रेडिशन में हमें चीजें देखने को मिलती है। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। और देखिए गाइस, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आठवें शेड्यूल से जुड़ी कौन सी कौन सी बातें देखने को मिलती है, तो आपसे ये GS paper 2 point of view से काफी इंपॉर्टेंट चीज अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनना। डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि हमारे जो भारतीय संविधान है उसमें आधिकारिक भाषाओं से संबंधित प्रावधान जो किए गए हैं वो किस अनुच्छेद में है, किस आर्टिकल्स के अंदर हम लोग को ऑफिशियल लैंग्वेजेस से रिलेटेड चीजें देखने को मिलती हैं। तो आर्टिकल 343 से लेकर 351 आपको याद रखना है कि ये जो आर्टिकल है 343 से लेकर 351 में ये डील करते हैं ऑफिशियल लैंग्वेजेस से। और अगर पूछ लिया जाए किस पार्ट के अंदर है, किस भाग में है, तो भाग 17 आपको ध्यान में रखना है।
और इसके अलावा आर्टिकल 344 क्लॉज 1 जो है वो क्या कहता है, तो संविधान के प्रारंभ से किस समय हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया बताएंगे आप मुझे, 26 जनवरी कब किया था हमने, 1950 को। तो कहा गया कि जैसे ही 5 साल बीतेंगे, मतलब 55 जैसे ही बीतेगा, उसके बाद ऑनरेबल प्रेसिडेंट राष्ट्रपति जो हैं ये एक आयोग यानी कि एक कमीशन जो है इसका गठन करेंगे, राइट। तो ये चीज मेंशन थी। और उसके बाद हमारे, आप चाहो तो लिख सकते हो कि हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट ने Indian official, official languages commission, official languages commission या फिर इंडियन ऑफिशियल लैंग्वेजेस कमीशन जो है इन्होंने एस्टैब्लिश किया था, सेटअप किया था, राइट। और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने 7 जून 1955 को एक नोटिफिकेशन जारी करते हुए इसकी घोषणा कर दी थी। तो ऑनरेबल प्रेसिडेंट ने ये कमीशन बनाया था ऑफिशियल लैंग्वेजेस को लेकर कि ऑफिशियल लैंग्वेज पर ये कमीशन जो है वो रिकमेंडेशन दे। वैसे उतना इंपॉर्टेंट नहीं, बट फिर भी थोड़ा सा याद रखना। और गाइज एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपसे पूछी जा सकती है कि हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करने से रिलेटेड, उसको स्प्रेड करने से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल बात करता है, तो अनुच्छेद 351। आपको सिंपल सी चीज ये ध्यान में रखना है क्योंकि डायरेक्टली सिर्फ यही चीज आपसे पूछी जाएगी कि आर्टिकल 351 जो है वो हिंदी लैंग्वेज के प्रमोशन से रिलेटेड है कि हिंदी लैंग्वेज को स्प्रेड करो जिससे कि ये मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन बन सके, जिससे कि हमारी कंट्री के जितने भी कंपोजिट कल्चर्स हैं इंडिया के, तो उसके सभी एलिमेंट्स के लिए मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन के तौर पर ये सर्व हो सके। तो सिंपल सी चीज ध्यान में रखना कि हिंदी लैंग्वेज को स्प्रेड करने से रिलेटेड हमारा आर्टिकल 351 हमें देखने को मिलता है। क्वेश्चन ये भी बन सकता है, एट प्रेजेंट हमारे आठवें शेड्यूल के अंदर कितनी भाषाएं हैं शेड्यूल लैंग्वेजेस की, आठवें शेड्यूल के अंदर तो 22 लैंग्वेजेस हमें देखने को मिलती हैं, राइट। तो ये चीज आप ध्यान में रखना कौन सी कौन सी है, असामीज, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कोंकणी, कश्मीरी, कन्नड़, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, संस्कृत, पंजाबी, ओरिया, नेपाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी हमें देखने को मिलती है। तो ये टोटल 22 लैंग्वेजेस हैं जिसको आपको याद रखना है, आपको पता होना चाहिए, प्रीलिम्स में आ जाए तो आप मार्क कर सकें, राइट। तो ये पेपर 1 से रिलेटेड आज एक छोटा सा ही टॉपिक था। पेपर 2 के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से गाइस पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे काफी सारे कोर्सेज हैं, तो इसके बारे में मैं डिटेल में एंड में आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। जिन कोर्सेज को अगर आप लेते हैं तो आपका श्योर शॉट सिविल सर्विसेज में आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत हाई हो जाते हैं, क्योंकि हम लोग जो आपकी तैयारी करवाते हैं वो बिल्कुल सिलेबस को ध्यान में रखते हुए करवाते हैं। तो कोर्सेज के बारे में एंड में मैं आपको बताऊंगा। तो चलो यहां पर हम बात करेंगे यूरोपियन यूनियन के Generalised System of Preferences के बारे में। तो यूएसए के Generalised System of Preferences के बारे में मैं पहले भी आप लोग को पढ़ा चुका हूं, तो जो रेगुलर स्टूडेंट्स होंगे तो उनको GSP को सुनते सही थी एक चीज दिमाग में आ गई होगी। तो GSP जो होती है ना गाइस, इसके तहत डेवलप्ड कंट्रीज जो होती हैं ये डेवलपिंग कंट्रीज की मदद करती हैं, हेल्प करती हैं, सहायता करती हैं। कैसे सहायता करती हैं? जैसे कि डेवलपिंग कंट्री है, राइट, ये अगर सामान भेजेगी अपना डेवलप कंट्री के अंदर तो डेवलप कंट्री बोलती है कि आपके सामानों के ऊपर, यानी कि कुछ सामान की लिस्ट दे दी जाती है कि आपके सामानों के ऊपर जो है वो कम इंपोर्ट ड्यूटी इंपोज की जाएगी, क्योंकि कोई भी सामान जब जो बाहर से आता है, फॉरेन कंट्री से आता है, इंपोर्ट होता है कोई भी सामान, तो उसके ऊपर क्या लगती है, कस्टम ड्यूटीज लगती हैं, टैरिफ्स लगते हैं। तो डेवलप कंट्री अपनी GSP के थ्रू बोलती है कि जो डेवलपिंग कंट्री है उनसे अगर कोई सामान आएगा, उनका अगर कोई प्रोडक्ट आएगा और प्रोडक्ट की लिस्ट मेंशन कर दी जाती है तो उस पर कम ड्यूटी जो है वो लगाई जाती है, जिससे कि डेवलपिंग कंट्री को थोड़ा ज्यादा प्रॉफिट होता है, राइट। क्योंकि टैक्स लगेंगे तो क्या होगा, टैक्स लगेंगे तो प्रॉफिट कम होगा, और वही अगर टैक्स घट जाएंगे तो वो पूरा का पूरा मुनाफा जो होगा वो किसके हाथ में जाएगा, डेवलपिंग कंट्री के हाथ में जाएगा। तो एक रीसेंट रेजोल्यूशन जो है गाइस अडॉप्ट किया गया है यूरोपियन पार्लियामेंट के द्वारा, जिसमें कहा जा रहा है यूरोपियन कमीशन को कि वो कंसिडर करें, विचार करें कि GSP प्लस स्टेटस से जो हटा दिया गया है श्रीलंका को टेम्पररी बेसिस पर, उस पर फिर से विचार करें, मतलब श्रीलंका को शामिल करें GSP प्लस के दर्जे में। GSP अलाउ करती है वल्नरेबल डेवलपिंग कंट्रीज को कि वो, जैसा मैंने भी आपको पूरी चीज एक्सप्लेन करी, कि वो कम या फिर कोई ड्यूटी जो है वो जो भी एक्सपोर्ट्स करती हैं यूरोपियन यूनियन में वो ना पे करें। वही चीज मैंने आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर करें, क्योंकि सिविल सर्विसेज के अंदर कॉन्सेप्ट्स प्लस फैक्ट ये दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जैसे ही आपके क्लियर है आपको कोई रोक नहीं सकता है एग्जाम को निकालने से। तो ये चीज बहुत अच्छे से ध्यान में रखना, राइट। और इसमें वाइटल एक्सेस जो है वो प्रोवाइड किया जाता है यूरोपियन यूनियन के मार्केट को ऐसी डेवलपिंग कंट्रीज के लिए कि डेवलपिंग कंट्री जो है वो यूरोपियन यूनियन के मार्केट में जो है वो आ सके, यानी कि उनके प्रोडक्ट्स आ सकें, और उसके ऊपर ज्यादा ड्यूटी नहीं लगेगी तो ज्यादा बेनिफिट, ज्यादा फायदा जो होगा वो डेवलपिंग कंट्री को होगा, और फिर इससे ये डेवलपिंग कंट्री जो है वो ग्रो कर सके। तो डेवलपिंग कंट्री की ग्रोथ के लिए ये फैसिलिटीज जो है वो डेवलपिंग कंट्री को प्रोवाइड की जाती है। तो हमने अभी फैक्ट क्या देखे कि श्रीलंका को इससे जो है वो टेम्पररी बेसिस पर हटा दिया गया था। तो इस पर अभी हमने देखा कि यूरोप की जो पार्लियामेंट है, यूरोपियन पार्लियामेंट है, उन्होंने बोला यूरोपियन यूनियन कमीशन से कि एक बार थोड़ा सा सोच विचार कर लो, श्रीलंका को वापस ऐड कर लो। तो थोड़ा सा हम लोग बैकग्राउंड को भी समझने की कोशिश करते हैं। तो मानव अधिकारों, ह्यूमन राइट्स, श्रम स्थितियों, लेबर कंडीशंस, पर्यावरण की सुरक्षा, प्रोटेक्शन ऑफ द एनवायरनमेंट और सुशासन मतलब गुड गवर्नेंस, इस पर 27 अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों को लागू करने की कोलंबो मतलब श्रीलंका की प्रतिबद्धता पर श्रीलंका ने 2017 में GSP generalise system of preferences plus या यूरोपीय संघ की प्राथमिकताओं की सामान्यीकृत योजना प्राप्त की थी। तो श्रीलंका ने क्या बोला था कि मैं इन पर्टिकुलर इश्यूज पर जो है वो कमिट करूंगा कि किसी भी प्रकार का, अ, ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन नहीं होगा, लेबर की कंडीशन अच्छी रहेगी, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करने के लिए वो काम करेगा और गुड गवर्नेंस में इन्वॉल्व होगा। तो ये इसने कमिट किया था और इस कमिटमेंट के बाद जो है वो उसको GSP प्लस में जो है वो शामिल कर लिया गया था 2017 के अंदर। गाइस मैं आपका थोड़ा सा ध्यान खींचना चाहूंगा द हिंदू के इस एडिटोरियल में, जो कि अभी कुछ समय पहले हमें देखने को मिला था, जो कि इसी चीज से रिलेटेड था जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, इस इशू के बारे में। तो आप थोड़ा यहां पर ध्यान दीजिए जून टेंथ रेजोल्यूशन के ऊपर। June tenth resolution expressing deep concern over Sri Lanka's Alarming path towards the reoccurrence of grave human rights violation and observation earlier made by United Nations Human Rights Chief make specific references to the use of Prevention of Terrorism Act, widely termed draconian, pointing to the arrest of prominent lawyer Hejaaz Hizbullah and poet Ahnaf Jasmine among others who are in arbitrary detention over a year. तो देखो अभी क्या किया, उसको GSP प्लस का बेनिफिट जो मिला था 2017 में, जिसकी अभी हमने थोड़ी देर पहले ही चर्चा करी, श्रीलंका को जो प्रोवाइड किया गया था वो किस आधार पर किया गया था कि वो, अ, मतलब ह्यूमन राइट्स जो है वो उसको प्रोटेक्ट करके रखे, ह्यूमन राइट्स को मेंटेन करे। बट यहाँ पर क्या हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर United Nation human rights chief ने ये स्टेटमेंट दिया है कि श्रीलंका के अंदर प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट जो है वो एक ड्रैकोनियन लॉ है जिसके तहत वो जानबूझकर लोगों को अरेस्ट कर रही है। ऐसे लोगों को, इवन कई लॉयर्स को, कई जर्नलिस्ट को, जो कि, अ, मतलब जिन्होंने कोई अपराध नहीं किया बट फिर भी जो है वो उन्हें अरेस्ट किया जा रहा है। Resolution notes the continuing discrimination against and violence towards religious and ethnic minorities, की श्रीलंका के अंदर रिलीजियस और एथनिक माइनॉरिटीज के अगेंस्ट हम लोग को डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिल रहा है। While voicing serious concern about twentieth, twentieth amendment passed in 2020 and the resulting decline in judiciary independence, the reduction of parliamentary control and the excessive accumulation of power with the presidency, it highlights accelerating militarization of civilian government function in Sri Lanka, pointing to at least 28 serving or former military and intelligence personnel appointed to key administrative posts in 2020 after Rajapaksa's return to power. मतलब कुल मिलाकर ये सार अगर मैं आपको इसका बताऊं इस पर्टिकुलर पैरा का आर्टिकल के, कि श्रीलंका के अंदर हम देख रहे हैं कि रिलीजियस और एथनिक माइनॉरिटीज के अगेंस्ट वायलेंस हो रहा है, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, वहां पर हम लोग को पार्लियामेंट्री कंट्रोल कम देखने को मिल रहा है, जुडिशियरी इंडिपेंडेंस डिक्लाइन हो गई है और बहुत सारी पावर जो है वो प्रेसिडेंसी के हाथ में, यानी कि मिलिट्री पावर को बढ़ाया जा रहा है। तो ये चीज यहां पर बताई गई। और रिस्पॉन्डिंग श्रीलंका फॉरेन मिनिस्ट्री, अब श्रीलंका ने की फॉरेन मिनिस्ट्री ने इस चीज पर का, क्या कहा कि it said it regrets the adoption of resolution that it observed containing factual inaccuracy। मतलब कहा कि यूनाइटेड नेशन के जो ये चीफ हैं ह्यूमन राइट्स के, ये जो फैक्ट्स जिस पर ध्यान दे रहे हैं वो इनएक्यूरेट है, उनके पास सही फैक्ट नहीं है, and does not take cognizance of the multifaceted progress made by Sri Lanka in reconciliation and development. तो इन्होंने बोला कि हम जो आज की रेट में जो, अ, प्रोग्रेस कर रहे हैं कि, अ, जो इश्यूज जो हैं ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड उसको रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। जो पास्ट में श्रीलंका के अंदर एथनिक इश्यूज पहले भी थे, आपको पता है कि श्रीलंका के अंदर, अ, जो श्रीलंकन तमिल हैं और श्रीलंका के जो निवासी हम लोग को देखने को मिलते हैं, क्या नाम है उनका, सिन्हाली, श्रीलंका सिन्हाली, आपने एनसीईआरटी की किताबें में पढ़ा है, तो उन्होंने बोला कि हमारे पास तो पहले भी जो रिलीजियस इशू होते थे तो उसको हम लोगों ने रिजॉल्व करने की कोशिश करी रिलीजन के आधार पर, जो मतलब हमें देखने को मिलता था, और कई बार जो एथनिक ग्रुप्स जो थे उनके बीच में क्लैशेस होते थे, तो उन्होंने समझा है कि हमने ठीक करने की कोशिश करी है। और rejecting claims that PTA is a systematically used for arbitrary detention, the ministry government said it was revisiting provision of the act to per, uh, propose necessary amendments drawing upon international best practices months after President Rajapaksa expanded PTA ambit. तो देखो इन्होंने बोला कि ये सब चीजें जो आप बोल रहे हो वो गलत है, वो ठीक नहीं है। और resolution comes ahead of periodic review of GSP plus concessions accorded to the country. तो रेजोल्यूशन ये कब आया? जब GSP, यूरोपियन यूनियन के GSP प्लस जो था उसमें डिसाइड करने वाले थे कि श्रीलंका को रखना है कि नहीं रखना है, तब ये चीज जो है वो अभी आई है और अभी विचार किया जा रहा है कि इसको हटा दिया जाए। तो ये सब चीजें हैं। हालांकि ये पॉइंट जो है वो अभी आप लोग के लिए इतना मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है, पूरी चीज जो है वो ये सब चीजें देखना। आपको जो मैंने ये आर्टिकल इसलिए दिखाया जिससे कि आपको एक अच्छा आइडिया आ रहा है कि हाँ मतलब किस प्रकार से मतलब क्या इशू आए ऐसे कि श्रीलंका को जो है वो यूरोपियन यूनियन अपनी जनरलाइज स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस या सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस स्कीम जो है इसकी उससे रिमूव कर रही है, हटा रही है, राइट। तो उसको आपको ये थोड़ी सी वजहें कुछ आपको पता होनी चाहिए कि यूनाइटेड नेशन के, के जो ह्यूमन राइट्स के जो चीफ हैं उन्होंने कुछ बयान दिए श्रीलंका के अगेंस्ट, तो इस चीज पर जो है वो ऐसा हो गया कि श्रीलंका को हटाने पर विचार किया जा रहा है। और अभी हमने देखा कि यूरोपियन पार्लियामेंट ने कहा है, मतलब गुहार लगाई है यूरोपियन यूनियन कमीशन से, कहा है कि विचार करिए आप श्रीलंका को GSP प्लस स्टेटस जो है जो उसमें छीना जा रहा है, हटाया जा रहा है, निकाला जा रहा है, विड्रॉ किया जा रहा है, तो उस पर एक बार विचार कर लो, राइट। तो ये सब पॉइंट्स आपके बिल्कुल अच्छे से क्लियर रहने चाहिए, इसमें कोई भी वो नहीं होना चाहिए कि कोई भी कि आपको जो है वो जैसे कि कोई रीजन है कि क्यों जो है वो हटाया जा रहा है, हटाया श्रीलंका को, तो वो भी बिल्कुल आपको अच्छे से एक्यूरेटली पता होना चाहिए। बट वो अभी हमारे लिए काम का नहीं है, जो काम की जो चीज़ थी वो GSP आपको समझना था, that is important for civil services. But obviously बात है कुछ फैक्ट्स भी पता होने होने चाहिए ना, उससे पूरी फुल फ्लेज तैयारी रहती है। नाटो की समिट की बात करते हैं, नाटो शिखर सम्मेलन हमें देखने को मिला। क्या मुझे कोई नाटो का फुल फॉर्म बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर? North Atlantic Treaty Organisation NATO, इसकी समिट अभी रिसेंटली ब्रसेल्स में हुई है, ब्रसेल्स में, और यहां पर सभी के सभी तीस अलाइंड अलाइड नेशन जो है, मतलब कि तीस कंट्रीज के जो लीडर्स हैं वो सभी के सभी एक साथ आए और यहां पर नाटो की मीटिंग हमें देखने को मिली। तो इस मीटिंग का परिणाम क्या निकला? तो नाटो देशों के प्रमुखों ने, लीडर्स ने कहा है कि वे नाटो की संस्थापक वॉशिंगटन संधि तथा इसमें शा, शामिल सामूहिक रक्षा संबंधी अनुच्छेद पांच के प्रति दृढ़ता से प्रतिबद्ध हैं।
और अनुच्छेद 5 में कहा गया है कि नाटो संगठन के किसी एक सहयोगी के खिलाफ हमले को सभी के खिलाफ हमला माना जाएगा। तो नाटो की तो ये बिल्कुल जो इस जब से नाटो का गठन हुआ है इसमें मेन चीज यही है कि नाटो के एक भी मेंबर के ऊपर, याद रखना, एक भी मेंबर के ऊपर अगर अटैक होता है तो वो ये समझते हैं कि नाटो के सभी मेंबर के ऊपर अटैक हो गया, और जो कंट्री अटैक करती है उस कंट्री के ऊपर नाटो की सभी फोर्सेस जो है वो उसके अगेंस्ट हो जाती हैं और मिलिट्री एक्शन कंडक्ट करती हैं। मिलिट्री एक्शन, बट देखो एकदम से नहीं होता है, पहले बातचीत होती है, पहले समझाया जाता है कि बेटा एक बार देख तो लो नाटो के मेंबर पर हमला किया है और फिर भी नहीं मानोगे तो फिर तुम्हें तोड़ दिया जाएगा। तो ये चीज इसकी नाटो की हमें देखने को मिलती है, मिलिट्री एक्शन कंडक्ट करती है, ये बेहतरीन फोर्स है ये नाटो, राइट। तो देखो एक चीज आप प्रीलिम्स के लिए ये ध्यान में रखना, वॉशिंगटन ट्रीटी, तो वॉशिंगटन ट्रीटी जो है वो किससे रिलेटेड है, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए और ऑप्शन में नाटो लिखा हो तो नाटो आपको ध्यान में रखना है। तो नाटो की कंट्री ने बोला कि हमें याद है हमारे आर्टिकल 5 को, अनुच्छेद 5 हम को हम मतलब उसी को ही हम फॉलो करते हैं कि अगर एक भी हमारे मेंबर कंट्री के ऊपर थोड़ी भी आंच आई तो हम सबके सब जो है वो उसका विरोध करेंगे। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। और इस बैठक में एक महत्वपूर्ण और चिंताजनक विषय बन चुके प्रमुख साइबर हमलों को अनुच्छेद 5 की भाषा में शामिल करने के लिए इसको अद्यतन करने के बारे में सहमति व्यक्त की गई। कहा गया कि अपडेट करें आर्टिकल 5 को, इसमें साइबर अटैक्स को भी इंक्लूड करें कि हमारी मेंबर कंट्री जो है नाटो की, इसके ऊपर किसी भी एक मेंबर कंट्री के ऊपर साइबर अटैक होता है तो वो समझेंगे कि सभी के ऊपर हो गया और फिर उसका विरोध करेंगे। और ये विरोध करते हैं मिलिट्री, मतलब मिलिट्री अटैक कर देते हैं ये, मतलब इस प्रकार का डायरेक्ट बोलते हैं ये, बिल्कुल बिना किसी से डर के हम पे अटैक करोगे मिलिट्री अटैक करेंगे, फोड़ डालेंगे। यार साइबर अटैक से एक चीज दिमाग में आई है कि अभी आपको शायद ये स्टोरी पता होगी, अभी लेटेस्ट की इलॉन भैया जो है हमारे, इलॉन मस्क, टेस्ला वाले और स्पेस एक्स वाले, तो इन्होंने क्या किया, अभी इन्होंने एक एनोनिमस ग्रुप है, मतलब कि वो हैकर्स हैं, राइट, तो वो बहुत ही खतरनाक हैकर जो है वो माने जाते हैं, तो उनको पोक कर दिया, उनको बोला कि तुम, मतलब वही है कि मतलब एक प्रकार से मजाक उड़ा दिया उनका। तो उन्होंने एनोनिमस ग्रुप चढ़ गया थोड़ा सा, उन्होंने फिर उसको वार्न कर दिया कि भैया हमा-, हमारा मजाक उड़ाएंगे तो तुम्हारी टेस्ला की कार को हैक कर डालेंगे, पूरा जो सिस्टम है सब हैक कर देंगे, बंद कर देंगे। तो ये एक भी एक इशू चल रहा है, तो वो भी इसके बारे में भी एक जनरल सा आपको पता होना चाहिए, वैसे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम के लिए अपन नाटो की बात करते हैं। नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, याद रखना आपको, अंतर सरकारी सैन्य गठबंधन, सैन्य गठबंधन। जब भी मैं आपसे बोल रहा था कि मिलिट्री जो है वो अटैक करते हैं, विरोध में मिलिट्री अटैक कर डालते हैं, अगर एक भी इनकी कंट्री के ऊपर अटैक हुआ तो इनका आर्टिकल 5 बोलता है कि सबके सब जितने मेंबर्स हैं सब खड़े हो जाएंगे और, और जिसने अटैक किया उसकी 12 बजाएंगे। अब, अब आप बोलोगे सर आपस में ही हो गया मेंबर मेंबर के बीच में, तो, तो उनको शांत कराएंगे, बोलेंगे कि बेटा ऐसा मत लड़ो, शांत रहो। इसे वॉशिंगटन ट्रीटी के तहत स्टैब्लिश किया गया है, नाटो को, याद रखना है आपको।
4 अप्रैल 1949 को ट्रीटी साइन हुई। 1949 को आप मुझे बताएंगे कि 1949 इंडिया के लिए किस चीज के लिए जाना जाता है? 1949 हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेट करके प्रॉपर डेट बताइएगा। इसका हेडक्वार्टर हम लोग को ब्रसेल बेल्जियम में देखने को मिलता है, जहां पर अभी इसकी मीटिंग हुई इनके मेंबर्स की। इसका हेडक्वार्टर जो है एलाइड कमांड ऑपरेशन का, वो भी बेल्जियम के अंदर मॉन्स में हम लोग को देखने को मिलता है। और इसके अंदर कौन से कौन से मेंबर्स हैं, तो सिंस इट्स फाउंडिंग, जब से ये बनी है, तो admission of new member state, नए मेंबर स्टेट जो है वो इसमें बढ़ गए हैं। ओरिजिनली 12 कंट्री थी नाटो के अंदर, अब बढ़कर टोटल 30 हो गई। तो आज की डेट में नाटो के अंदर कितनी कंट्रीज हैं, अगर ये आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो 30 आपका बिल्कुल करेक्ट जवाब होना चाहिए। और मोस्ट रीसेंट मेंबर स्टेट जो है जिन्हें नाटो के अंदर शामिल किया गया वो नॉर्थ मैसेडोनिया है। नॉर्थ मैसेडोनिया, अभी आपके सामने अगर वर्ल्ड मैप है तो वर्ल्ड मैप पे जाओ, जरा सामने खड़े हो। नॉर्थ मैसेडोनिया, इस कंट्री को जो है वो आप देखो कि ये कंट्री जो है वो कहां पर है, कहां पर है नॉर्थ मैसेडोनिया। तो आप गौर फरमाओ जरा, जाओ ग्रीस के पास, यूरोप की तरफ देखो, आप ग्रीस की तरफ देखो, खड़े हो जाओ, जाओ चलो ग्रीस की तरफ देखो। ग्रीस पे आपको जो है वो नॉर्थ मैसेडोनिया जस्ट ग्रीस के बगल में दिखाई देगी। वहीं पर ही आप देखेंगे अल्बेनिया भी आपको दिखाई देगी, उसके बगल में बुल्गारिया दिखाई देगी, और आपको कोसोवो नाम की कंट्री भी एक छोटी सी नजर आएगी, और सर्बिया भी आपको देखने को मिलेगी। ग्रीस गाइस देखो मेडिटेरेनियन सी के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। और वहीं पर ही आप देखेंगे नॉर्थ मैसेडोनिया कंट्री जो कि 27 मार्च सन 2020 को नाटो की लेटेस्ट सदस्य बनी है। याद रखना आप, नाटो की मेंबरशिप जो है गाइस वो ओपन है। किन के लिए ओपन है? क्या इंडिया नाटो की मेंबर बन सकती है? तो जवाब है नहीं। Any other European state in a position to further the principle of this treaty and to contribute to the security of North Atlantic area. तो कोई भी यूरोपियन कंट्री जो नॉर्थ एटलांटिक एरिया जो है अगर उसे सुरक्षित करने के लिए अपना कंट्रीब्यूशन देती है और नाटो के जो प्रिंसिपल्स हैं, सिद्धांत हैं, इनकी जो ट्रीटी है, इसको फॉलो करने के लिए एग्री होती है, तो वो इसकी सदस्य बन सकती है। तो नाटो की सदस्य हमें देखने को मिलता है कि इसमें मौजूद हमें क्लियरली मेंशन्ड है कि यूरोपियन कंट्री, यूरोपियन कंट्री जो है वो इसकी सदस्य बन सकती है, इंडिया नहीं बन सकती। तो ये सब ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो आपको बहुत अच्छे से क्लियरली पता रहने चाहिए। गाइस G7 के बारे में आपको याद आ रहा होगा, मेरे ख्याल से कल की ही क्लास में हमने डिस्कस किया है इस पूरे इशू को, इस पूरे मुद्दे को, बट अभी जो है वो इंटरनेट शटडाउन से रिलेटेड एक और चीज इसमें स-, आई है एक आर्टिकल में, तो उसको हम लोग आज कवर करते हैं। तो इंडिया ने गाइस साइन किया एक जॉइंट स्टेटमेंट पे, संयुक्त बयान पर हस्ताक्षर किए इंडिया ने।
G7 में इंडिया को बुलाया गया था और गेस्ट कंट्रीज जो वहां पर मौजूद थी, तो ओपन सोसाइटीज को लेकर, खुले समाज को लेकर हम लोगों ने जो है वो पुष्टि करी, इनकरेज किया value of freedom of expression को, दोनों ही ऑनलाइन और ऑफलाइन होना चाहिए, राइट, कि फ्रीडम के तौर पर कि लोगों को फ्रीडम हो ऑनलाइन और ऑफलाइन एक्सप्रेशन की, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की, कि लोग जो है वो ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी जो है वो जो भी व्यक्त करना चाहते हैं व्यक्त कर सकें, उन्हें कोई रोके ना, राइट। तो इससे डेमोक्रेसी को सेफगार्ड किया जा सकता है, लोकतंत्र को सेफगार्ड किया जा सकता है और लोगों की मदद करें कि लोग जो है वो फ्रीली रहें बिना किसी डर के और बिना किसी ऑपरेशन के, राइट। जो होता है ना कि दमन और भय जो होता है लोगों में, तो उससे मुक्त रहने में सहायता करने वाली एक स्वतंत्रता के रूप में इंडिया ने जो है वो बयान दिया अपने, राइट। तो ये सब चीजें हमें देखने को मिली थी जिसके बारे में हम चर्चा कर ही चुके हैं। बट इसके अंदर गाइस स्टेटमेंट में मेंशन किया था पॉलिटिकली मोटिवेटेड इंटरनेट शटडाउन के बारे में, कि ये फ्रीडम और डेमोक्रेसी के लिए एक बड़ा खतरा हम लोग को नजर आता है। राजनीति से प्रेरित इंटरनेट शटडाउन, जो इंटरनेट शटडाउन जो हो जाते हैं वो किस कारण होते हैं? राजनीति के कारण इंटरनेट शटडाउन हो रहा है, राइट। तो ये वाली जब चीज होती है तो ये सबसे बड़ा खतरा बताया जा रहा है स्वतंत्रता और लोकतंत्र के ऊपर, डेमोक्रेसी और फ्रीडम के ऊपर। तो ये वाले जो चीजें हैं ये आपके मेंस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो डेमोक्रेसीज 11 की हम बात करते हैं, तो ये क्वेश्चन आ सकता है डेमोक्रेसी 11 क्या है? तो ये जॉइंट स्टेटमेंट है जो कि साइन किया गया है G7 कंट्रीज के द्वारा, India, South Korea, South Africa और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। तो ये चार कंट्रीज, गेस्ट कंट्रीज जो है, राइट, प्लस G7, इन्होंने जो है G7 की मेंबर कंट्री, इन्होंने जो है ये जॉइंट स्टेटमेंट डेमोक्रेसी 11, 11 लोकतंत्र या डेमोक्रेसीज 11 नाम से एक जॉइंट स्टेटमेंट साइन किया है। British prime minister Boris Johnson ने इसे होस्ट किया है और इसे डेमोक्रेसी 11 जो है वो कहा गया है। इंडिया ने कहा है कि Internet curbs जो हमें देखने को मिलते हैं, मतलब कि इंटरनेट पर प्रतिबंध जो लगाए जाते हैं, बैन जो लगाया जाता है, जो शटडाउन जो लगाया जाता है, इसकी आवश्यकता पर भारत के क्या विचार है, इसकी हम बात करते हैं। तो देखो, ओपन सोसाइटीज, खुले समाज, ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल हैं डिसइंफॉर्मेशन से, क्योंकि ओपन सोसाइटीज में हम लोग को देखने को मिलता है कि फेक न्यूज स्प्रेड होती है और साइबर अटैक्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, यानी कि मान के चलो कि जो लोग जिनको ज्यादा नॉलेज नहीं है टेक्नोलॉजी को यूज करने का, तो वो वल्नरेबल हो जाते हैं साइबर अटैक से, राइट। कोई भी लिंक आई किसी के पास, उनने लिंक जो है वो ओपन कर दी। मैं आपको बता रहा हूँ गाइस, कोई भी लिंक आपके पास आए ना, उसको कभी भी ओपन नहीं करना है अनटिल अनलेस आप ये ना जान लो कि किसने भेजी है। प्लस ये जरूर देख लेना, कुछ कॉमन चीजें होती हैं, H T T P S slash ये वाली जो चीज हमें देखने को मिलती है ना, इस प्रकार से जो वेबसाइट आप कोई ओपन करोगे तो कोई ऑफिशियल ऑथेंटिक वेबसाइट आप ओपन करोगे तो इस प्रकार से H T T P S colon इसमें बना रहता है। बट जो, जो फर्जी वेबसाइट होती है ना, तो उसमें एच टी टी पी सिर्फ इतना रहता है। कई बार ये सब चीजें भी होती हैं छोटी छोटी जो देखनी पड़ती हैं, राइट।
और कई बार ये भी देखना पड़ता है कि भाई कि वो फिशिंग वाली वेबसाइट तो नहीं है। फिशिंग वेबसाइट पता है ना आप लोग को, उसमें होता क्या है, मछली पकड़ते हैं <laughs> मछली नहीं पकड़ते हैं। फिशिंग वेबसाइट के अंदर जैसे कि फेसबुक है, ठीक है, फेसबुक आप ओपन करते हो तो जैसा पूरा स्ट्रक्चर फेसबुक का दिखाई देता है, सेम ऐसी फर्जी वेबसाइट में फेसबुक का पूरा स्ट्रक्चर दिखाई देगा। आप उसमें अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालेंगे, सामने वाले के पास आपका यूजर आईडी पासवर्ड चला जाएगा। तो ये ऐसी हरकतें हमें देखने को मिलती हैं, राइट। तो आज की रेट में ये इंश्योर करने की आवश्यकता है कि साइबर स्पेस जो है उसको इस प्रकार से तैयार किया जाए, इस प्रकार से एडवांस किया जाए कि उसमें डेमोक्रेटिक वैल्यू का हनन ना हो किसी भी तरीके से, कि साइबर स्पेस लोकतांत्रिक मूल्यों को आगे बढ़ाने का एक रास्ता बन रहे, ना कि उसे नष्ट करने का रास्ता बने, राइट। तो ये वाली चीज है साइबर स्पेस कि उसमें लोग जो है वो फ्रीली बोल सकें, एक्सप्रेस कर सकें अपने विचारों को, उनके विचारों को एक्सप्रेस करने पर बैन ना लगाया जाए। ये इंटरनेट शटडाउन के कारण हमें देखने को मिलता है कि हो जाता है, और कई बार काफी सारी कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व होती हैं, बट हमें यह भी पता होना चाहिए कि हमारी कंट्री भी उनमें से एक आती है जिसमें सबसे लंबे समय के लिए इंटरनेट शटडाउन हमें देखने को मिला था। इसके बारे में एक फैक्ट्स मैंने आपको बताए थे पहले भी। और अफसरों पर इंटरनेट पर प्रतिबंध लगाया जाना आवश्यक है। तो यानी कि मतलब कई बार हमें देखने को मिलता है कुछ ओकेशन ऐसे होते हैं, कुछ अवसर ऐसे होते हैं जिसमें जरूरी भी पड़ जाता है इंटरनेट को बैन करना, राइट। जैसे कि कई बार कहीं पर किसी एरिया पर वॉयलेंस होना शुरू हो गया, धर्म के आधार पर, रिलीजन के आधार पर वॉयलेंस हो रहा है, राइट। तो लोग बाग जो है वो उस चीज को और भड़काए ना इंटरनेट के माध्यम से, तो इसलिए उसको शट डाउन कर दिया जाता है या फिर रेस्ट्रिक्टिव तरीके से इंटरनेट को अलाउ किया जाता है। अब बैकग्राउंड की बात करते हैं गाइस, तो भारत, अब आगे इंडिया का केस अब सामने आएगा, आपको पता लगेगा। तो जम्मू और कश्मीर में इंटरनेट प्रतिबंधों को लेकर जांच के दायरे में रहा है इंडिया, राइट। इंटरनेशनल कम्युनिटीज ने भी कई बार इंडिया को जो है वो बोला है और इवन इंडिया को क्रिटिसाइज भी किया है कि इंडिया के अंदर इंटरनेट शटडाउन काफी लंबे समय से है, लोगों को इंटरनेट की सेवाएं नहीं मिल पा रही हैं, राइट। यहां तक कि केंद्र सरकार अपने नए IT नियमों पर ट्विटर जैसे तकनीकी दिग्गजों के विरोध का सामना कर रही है, राइट। तो मतलब इवन काफी नए IT rule जो सरकार के हैं तो उसमें भी ट्विटर में बहुत ज्यादा विरोध जो है वो सरकार का किया जा रहा है। ट्विटर ने पिछले महीने भारत में अपने कार्यालयों पर जाने वाली पुलिस जांच को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए संभावित खतरा बताया था। तो ट्विटर ने जो है ये चीज कही थी कि पुलिस सर्च जो होती है ना इंडिया के अंदर, अब पिछले महीने की बात है, तो उसमें बोला कि ये खतरा है कि इस प्रकार से जो है वो लोगों को रोका जा रहा है, इंटरनेट में उनको उपयोग करने नहीं दिया जा रहा है, उनके विचारों को एक्सप्रेस करने नहीं दिया जा रहा है। तो ऐसी चीजें जो है वो इंडिया को लेकर कही गई थी। वर्ष 2019 और 20 के दौरान नागरिकता संशोधन अधिनियम, हमें सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो देखने को मिला था, जिसके अगेंस्ट लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, फार्मर्स प्रोटेस्ट हम लोग को लास्ट जनवरी में देखने को मिला था, राइट। तो यहां पर भी दिल्ली और असम में इंटरनेट शटडाउन, कम्युनिकेशन शटडाउन जो है वो देखे गए थे, विटनेस किए गए थे।
तो आपको ये वाली बात तो आप जानते ही हैं, इसके बारे में कई बार हम लोग आर्टिकल्स डिस्कस कर चुके हैं। मेन जो पॉइंट्स है जो सिविल सर्विसेज आपसे पूछ सकती है आपकी जानकारी लेने के लिए कि इंटरनेट सेवाओं को निलंबित, मतलब कि इसको जो सस्पेंड किया जाता है तो उसके पीछे क्या प्रक्रियाएं होती हैं। तो आपको तीन बेसिकली कानूनों को ध्यान में रखना है। कौन से कौन से तीन कानून है? एक तो IT act सन 2000 का, सीआरपीसी 1973 का और टेलीग्राफ एक्ट 1885 का। ये तीन चीज आपको पता होनी चाहिए। ये तीन कानून ऐसे हैं जो कि इंटरनेट सर्विस के सस्पेंशन से रिलेटेड डील करते हैं, राइट, कि इन तीन कानून के तहत इंटरनेट सस्पेंड हो सकता है। प्रायर टू 2017, 2017 से पहले इंटरनेट सस्पेंशन जो है वो सेक्शन 14, जो 14 नहीं है यार, ये धारा 144 है, इसको करेक्ट कर लेना, यहां पर गड़बड़ लिखी हुई है, धारा 144, ठीक है, तो इसको कर लेना आप, मैं आपके हैंडआउट में इसको सही कर दूंगा। धारा 144 ही है ये, मेरे ख्याल से शायद आर्टिकल के अंदर ही गलत आ गया है। धारा 144 हमने पढ़ा भी है इसके बारे में। तो सीआरपीसी की धारा 144 के तहत ही इंटरनेट शटडाउन के या फिर इंटरनेट को सस्पेंड करने के ऑर्डर जो है वो पास कर दिए जाते थे 2017 से पहले। बट हमने आर्टिकल्स में ये भी देखा है कि आज की डेट तक भी, इवन जब हम लोग को नए कानून भी देखने को मिले उसके बाद भी आज की डेट तक भी धारा 144 को लागू करते हुए इंटरनेट को सस्पेंड कर दिया जाता है, शटडाउन कर दिया जाता है। और ईयर 2017 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने temporary suspension of telecom services, public emergency और पब्लिक सर्विस रूल्स लेकर आई थी टेलीग्राफ एक्ट के अंदर, जिसके तहत इंटरनेट सस्पेंशन को कंट्रोल किया जा जाता है, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। फिर वही चीज मैंने आपको बताई, ये देखो धारा 144 ही है, यहाँ पर क्लियर कर लिया, वहां पर आप लोग कर लीजिएगा इसमें नोट्स में, बाकी हैंडआउट में मैं सही करके आपको दे दूंगा पीडीएफ में। तो डिस्पाइट 2017 रूल्स, जो पावर हम लोग को धारा 144 के तहत देखने को मिलती है वही आज की रेट में एक्सरसाइज की जा रही है। और इन नियमों की शक्तियों का स्रोत जो है, यानी कि सोर्स जो इन पावर्स का है, ये हम लोग को रूल जो देखने को मिलते हैं ये इंडियन टेलीग्राफ एक्ट के सेक्शन 5 क्लॉज 2 के तहत हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें भारत की संप्रभुता और अखंडता, मतलब कि इंडिया की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी, इसके हित में, इसके इंटरेस्ट में मैसेजेस को इंटरसेप्ट कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है, कम्युनिकेशन को ब्लॉक कर दिया जाता है, सस्पेंड कर दिया जाता है, इंटरनेट शटडाउन कर दिया जाता है। इंडिया की सिक्योरिटी को देखते हुए, उसकी इंटीग्रिटी और उसकी सॉवरेनिटी को देखते हुए, अगर उसके ऊपर कोई खतरा है तो इंटरनेट ब्लॉक किया जा सकता है। तो ये कुछ पॉइंट्स है गाइस जिसको आप लोग को अच्छे से ध्यान में रखना है, राइट। आगे की चर्चा करते हैं अब guys national food security act 2013 की हम लोग बात करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कानून हम लोग को देखने को मिलता है। इसी कानून के तहत जो गरीब हैं गाइस तो उनको फ्री में राशन जो है वो प्रोवाइड किया जाता है, डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है फेयर प्राइस शॉप के थ्रू। और इंडिया के अंदर ये चीज बहुत अच्छे से याद रखना, मेंस में लिखनी है आप लोगों को कि इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा सरकार जो सब्सिडी देती है ये खाने पर देती है, राशन पर देती है, खाद्य पर देती है।
सेंटर ने इन्फॉर्म किया है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को कि स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी जो हैं ये परचेज कर रही हैं नियरली 3.7 लाख टन फूड ग्रेन्स को, और ये कंसेशनल रेट्स पर परचेज किए जा रहे हैं फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया से इस साल, और माइग्रेंट्स को सप्लाई करने के लिए परचेज किए गए हैं जिनके पास कोई भी राशन कार्ड नहीं है, और दूसरे लोगों को जो कि National Food Security Act के तहत कवर्ड नहीं होते हैं उनको भी जो है वो राशन देने के लिए, क्योंकि देखो महामारी के समय पर सरकार ने फैसला लिया था कि जो भी लोग हैं उनको खाना प्रोवाइड किया जाएगा, तो वेरियस हम लोग को कैंटीन स्टॉल्स देखने को मिलते हैं जगह जगह पर, राइट, जहां पर खाना डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा था। तो ये चीज़ जो है वो हम लोग को देखने को मिली थी। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को इन्फॉर्म किया था केंद्र ने कि स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने परचेज किए हैं साल मतलब 3.7 लाख टन फूड ग्रेन्स को कंसेशनल रेट्स में फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया से माइग्रेंट्स को वितरित करने के लिए। और ये केंद्र ने इसलिए कहा गाइस क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था केंद्र को कि भैया एक्सप्लेन करो कि how food will reach migrant labours without ration card. हुआ ये था कि कुछ पिटीशंस आने लगी थी, कुछ हम लोग को खबरें ऐसी देखने को मिल रही थी, सर्कुलेट हो रही थी कि केंद्र सरकार उनको उनको खाना नहीं देगी जो जिन लोगों के पास राशन कार्ड नहीं है, राइट, मतलब कि जो माइग्रेंट्स हैं उनको मरने के लिए छोड़ दिया जाएगा जिनके पास राशन कार्ड नहीं है इस पर्टिकुलर पेंडेमिक के समय पर, महामारी के समय पर, राइट। तो इस चीज को जो है वो केंद्र सरकार ने डीबंक कर दिया, इस एप्रीहेंशंस को, आशंकाओं को खारिज कर दिया, राइट, और बताया कि नहीं, ऐसा नहीं है, स्टेट्स ने, यूनियन टेरिटरीज ने डिस्ट्रीब्यूट किए हैं फूड ग्रेन्स को उन लोगों को भी, उन माइग्रेंट्स को भी जिनके पास ना राशन कार्ड है प्लस ना जो National Food Security Act के तहत कवर्ड है, तो सभी को प्रोवाइड किए गए हैं। तो ये चीज जो है वो यहाँ पर बताई गई, राइट। तो बट हम लोग को मेनली जो फोकस करना है वो National Food Security Act 2013 के ऊपर फोकस करना है। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To provide for food and nutritional security in human life cycle approach. एक गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए लोगों को वहनीय मूल्यों पर अच्छी गुणवत्ता के खाद्यान्न की प्राप्त, प्राप्त मात्रा उपलब्ध कराते हुए उन्हें मानव जीवन चक्र दृष्टिकोण में खाद्य और पोषणिक सुरक्षा प्रदान करना। तो ह्यूमन को क्वालिटी ऑफ फूड जो है वो एडिक्वेट क्वांटिटी में, तो जब आप इसका आंसर लिखेंगे तो आप क्वांटिटी भी लिखेंगे प्लस न्यूट्रिशियस फूड आप मेंशन करेंगे और अफोर्डेबल प्राइसेस में, जो कि लोग जो है मतलब उस प्राइस में जिसमें कि लोग का जीवन जो है वो डिग्निटी के साथ जी सकें, वो अफोर्ड कर सकें, राइट। इतनी लो प्राइस में फूड प्रोवाइड कराना है, क्वालिटी फूड होना चाहिए, न्यूट्रिशियस होना चाहिए और पर्याप्त क्वांटिटी में होना चाहिए, एडिक्वेट क्वांटिटी में होना चाहिए। तो इन सब चीजों को टारगेट करते हुए ये फूड और न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी प्रोवाइड कराता है हमारा ये वाला कानून, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, National Food Security Act. बिल्कुल क्लियर तरीके से ये चीज याद रखनी है। अब इसमें आपको क्या-क्या चीजें ध्यान में रखनी है, इसके कवरेज के बारे में, राइट, और टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो हमें देखने को मिलता है तो उसके तहत क्या कवरेज है। तो targeted public distribution system cover करती है 50% अर्बन पॉपुलेशन को, क्लियरली याद रखना।
पिछहत्तर परसेंट रूरल एरियाज की पॉपुलेशन को, तो शहर के लोगों में पचास परसेंट शहर के क्षेत्र के लोगों को और, और पिछहत्तर परसेंट गांव क्षेत्र में रहने वाले लोगों को टारगेट किया जाता है, राइट। उनको पांच किलो हर व्यक्ति को हर महीने जो है वो राशन प्रोवाइड किया जाता है। और जो poorest of the poor household है, जो काफी ज्यादा गरीब लोग हैं, उन्हें पैंतीस किलो फूड ग्रेन्स हर एक घर में प्रोवाइड किया जाता है हर महीने, और ये अंत्योदय अन्ना योजना के तहत प्रोवाइड किया जाता है। तो ये वाली चीज भी आप थोड़ी सी ध्यान में रखना, अंत्योदय अन्न योजना, राइट। तो इसके तहत पैंतीस किलो, थर्टी फाइव किलोग्राम प्रति परिवार प्रति माह की हकदारी सुनिश्चित रखी गई है इसके तहत। और जो नॉर्मल, जो पुअरेस्ट ऑफ the poor नहीं है, उनको पांच किलो हर व्यक्ति को जो है वो फूड ग्रेन्स प्रोवाइड किए जाते हैं और सब्सिडाइज प्राइस में फूड ग्रेन्स प्रोवाइड किए जाते हैं। तो period of three years from the commencement of this act, यानी कि जिस समय दो हज़ार तेरह में ये कानून पास हुआ उसके तीन सालों में ही फूड ग्रेन जो है टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत अवेलेबल किए गए सब्सिडाइज प्राइस में। तीन रुपए, दो रुपए और एक रुपए, तीन रुपए प्रति केजी के हिसाब से चावल मिलता है, गेहूं दो रुपए पर केजी के हिसाब से मिलता है, और कोर्स ग्रेन जो हमें देखने को मिलता है, मोटा अनाज, ये मात्र एक रुपए पर केजी के हिसाब से प्राप्त होता है लोगों को। तो ये वाला फिगर भी आप थोड़ा सा याद रखना। परिवारों की पहचान किस प्रकार से की जाती है, तो इसके लिए यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स ये पहचान करती हैं कि कौन होंगे टारगेटेड, मतलब ये TPDS target public distribution system में बेनिफिशियरी कौन होंगे, तो इसको जो है वो निर्धारित करती हैं स्टेट और यूनियन टेरिटरी, राइट। और न्यूट्रिशनल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है महिलाओं को और बच्चों को भी इसके तहत, जो, जो छह महीने से लेकर चौदह साल के एज ग्रुप के जो बच्चे हैं और जो प्रेग्नेंट और लैक्टिंग महिलाएं हैं, प्रेग्नेंट महिलाएं आप समझते हैं, लैक्टिंग मतलब जो महिलाएं अपने बच्चों को जो है वो फीड करती हैं, तो उनको भी जो है वो मील्स प्रोवाइड की जाती है और प्रिस्क्राइब न्यूट्रिशनल नॉर्म्स के तहत प्रोवाइड की जाती है जो डॉक्टर्स वगैरह बताते हैं, और ये जो कि हम लोग को इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस और मिड डे मील स्कीम के तहत देखने को मिलता है। तो ये सब स्कीम्स भी जो है ना, इसमें जो अनाज आता है वो National Food Security Act के तहत ही कवर्ड हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये वाला पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और जो कुपोषित बच्चे होते हैं जिनकी उम्र छह साल तक की हमें देखने को मिलती है, तो उनको भी हायर न्यूट्रिशनल नॉर्म जो प्रिस्क्राइब किया गया है उसके तहत जो है वो भोजन प्रोवाइड किया जाता है। मैटरनिटी बेनिफिट भी इसमें हमें देखने को मिलती है, मातृत्व लाभ, जो प्रेग्नेंट महिला और लैक्टिंग महिला जो होती है उन्हें मैटरनिटी बेनिफिट छह हजार रुपए की भी प्रोवाइड की जाती है। इसमें महिला सशक्तिकरण भी हमें देखने को मिलता है। राशन कार्ड को इशू करने के पर्पस के लिए जो घर में जो सबसे बड़ी महिला होती हैं जिनकी उम्र 18 साल या उससे ऊपर की होती है, तो वो हेड ऑफ हाउस होल्ड जो है वो मानी जाती है। तो राशन कार्ड जो इशू किया जाता है तो उसमें हमें देखने को मिलता है कि हेड जो है वो महिलाओं को रखा गया है महिला सशक्तिकरण के पर्पस के लिए। और ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म भी इसके अंदर है, जो कि डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल पर हमें देखने को मिलता है कि अगर कभी भी कोई इस पर्टिकुलर मतलब National Food Security Act के तहत पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में किसी भी प्रकार की अगर समस्या आती है तो लोग शिकायत भी कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और स्टेट लेवल पर भी। तो ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म भी इसमें हमें देखने को मिलता है। अब देखो जो भी खर्चा आता है इस पर्टिकुलर यानी कि ग्रेन्स का, फूड ग्रेन्स को ट्रांसपोर्ट करने में, हैंडल करने में, और जो फेयर प्राइस शॉप डीलर जो होते हैं ना, जो ये राशन शॉप में जो लोग बैठते हैं, जो मतलब डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ग्रेन्स को, राइट, राशन कार्ड होल्डर्स को जो ग्रेन्स डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं, तो उनका जो मार्जिन है तो उसका खर्चा किन के ऊपर आएगा, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ये पूरे खर्चे जो है वो उठाएगी, याद रखिएगा। तो ये जो भी खर्चे जो आते हैं स्टेट के ऊपर, तो स्टेट बता देती है कि कितना खर्चा आया है, वो खर्चा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ही प्रोवाइड कराती है। तो ये वाला पॉइंट भी आपको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। इसमें ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करने के पर्पस के लिए प्रोविजन शामिल किया गया है, जिसमें पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के रिकॉर्ड्स को प्रॉपर तरीके से इसका डिस्क्लोजर किया जाता है, सोशल ऑडिटिंग इसकी होती है, और इसके लिए एक विजिलेंस कमेटी भी बनाई हुई है जो कि समय-समय पर चेक करती है कि कहीं कोई घोटाला तो नहीं हो रहा। फूड सिक्योरिटी अलाउंसेस की हम बात करें गाइस, तो अगर बाय चांस मान लेते हैं हम लोग कि किसी फेयर प्राइस शॉप में खाना समय पर नहीं पहुंचा, ट्रांसपोर्ट नहीं हुआ किसी भी वजह से, तो अगर फूड ग्रेन जो है या मील्स वगैरह जो है वो सप्लाई नहीं होते हैं, तो एक प्रोविजन ये भी शामिल किया गया है कि फूड सिक्योरिटी अलाउंस जो है वो बेनिफिशियरी को प्रोवाइड किया जाएगा, मतलब कि उसके खाते में पैसे जो है वो पहुंचा दिए जाएंगे। अब देखो पैसे एक रुपए, दो रुपए, तीन रुपए पर केजी के हिसाब से वो खरीदते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि इतने पैसे पहुंचाए जाएंगे, बढ़कर जो मार्केट में रेट चल रहा है उस हिसाब से और नॉर्म्स में जो मेंशन्ड है उस हिसाब से पहुंचाए जाएंगे। अब देखिए इसमें पेनाल्टी भी है, जैसे कि अगर कोई पब्लिक सर्वेंट या कोई अथॉरिटी इस National Food Security Act के तहत इसमें मौजूद जो प्रोविजन है उसको कंप्लाई नहीं करती हैं, राइट, जो रिलीफ जो रिकमेंड किए गए हैं डिस्ट्रिक्ट ग्रीवियंस रिड्रेसल ऑफिसर्स के द्वारा, मतलब कि जो राहत प्रोवाइड करने की बात की गई है, जैसे कि अभी एट प्रेजेंट हमने देखा कि माइग्रेंट्स को सहायता प्रोवाइड करनी थी, राइट, और जो भी लोग हैं जो NFSA के तहत कवर्ड नहीं है तो उनको भी सहायता प्रोवाइड करनी थी, बट अगर कोई पब्लिक सर्वेंट, कोई ऑफिसर उनकी हेल्प नहीं कर रहा है तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होती है। पेनाल्टी इसके अंदर मेंशन्ड है और पेनाल्टी जो है वो लगाई जाती है स्टेट फूड कमीशन के द्वारा, और इस National Food Security Act के प्रोविजन के तहत जो पेनाल्टीज जो मेंशन्ड है तो वो पेनाल्टी यहाँ पर लगाई जाती है। तो ये सब पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से क्लियर रखने, क्योंकि ये सब कुछ ऐसे टॉपिक है जिनसे रिलेटेड अक्सर सिविल सर्विसेज इंटरेस्टेड रहती है, क्वेश्चन पूछती है।
अब पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे, नाउ हम लोग पेपर थ्री के टॉपिक्स को कवर करने जा रहे हैं। गाइस देखो ये वाला जो आम है ना, जर्दालू आम, ये बहुत बार न्यूज में आया है। आपको क्लियर ये चीज रखनी है कि इसका ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग जो है ये 2018 में गया था, तो ये ना भी रखो तो भी चलेगा, बट कहाँ पर मिला है, यानी कि ये आम जो है वो कहाँ का है, बिहार का है। तो जर्दालू या जरदालू आम जो हमें देखने को मिलता है ये यूनिक वेराइटी है मैंगो की, जो कि बिहार के अंदर भागलपुर और उसके आसपास के क्षेत्रों में उगती है। ठीक है, तो बिहार याद रखना जर्दालू आम से, क्योंकि कई बार डायरेक्टली जीआई से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। अब गाइस देखो बहुत ही शानदार डिवाइस डेवलप हुई है इंडिया के अंदर आईआईटी रोपर में। ये डिवाइस जो है गाइस ये है Jivan Vayu. तो ये क्या है इसको मैं अभी आपको थोड़ी देर से समझाता हूं। पहले मैं आपको समझाता हूं सीपीएपी क्या है। Continuous positive airway pressure therapy, इसका ये फुल फॉर्म है सीपीएपी का। तो CPAP uses a machine to help a person who has obstructive sleep apnoea, right, breathe more easily during sleep. तो देखो काफी सारे लोग होते हैं गाइस, उनको एक परेशानी होती है, जैसे कि मेरा एक फ्रेंड है तो उसके फादर को भी ये परेशानी है, रात में उनको ये डिवाइस जो है वो लगाई जाती है, राइट, क्योंकि रात में जो है वो उनके बॉडी का ऑक्सीजन लेवल जो है वो ड्रॉप हो जाता है जब वो सोते हैं तब, तो वो उनके सोते समय उनकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप ना हो इसलिए ये डिवाइस सीपीएपी लगाई जाती है उनको। सीपीएपी मशीन इंक्रीज करती है एयर प्रेशर को थ्रोट के अंदर, गले में, राइट, जिससे कि एयरवेज जो है वो कोलैप्स ना हो जब भी, भी इंसान सांस लेते हैं उस समय, राइट। तो ये चीज हम लोग को इस डिवाइस की देखने को मिलती है। और हमारी कंट्री के अंदर पहली इलेक्ट्रिसिटी फ्री, बिना इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली Jivan Vayu ये मशीन है, ये सीपीएपी डिवाइस है। और सीपीएपी मशीन जो इलेक्ट्रिसिटी से चलती है उसके ऑल्टरनेटिव के तौर पर इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। पहली डिवाइस है हमारी कंट्री के अंदर जो कि बिना इलेक्ट्रिसिटी से चलती है, और दोनों ही ऑक्सीजन प्रोडक्शन जो यूनिट्स होती है ना, जो ऑक्सीजन सिलेंडर जो होते हैं और हॉस्पिटल में जो पाइपलाइंस होती हैं, राइट, जो ऑक्सीजन में हमें देखने को मिलती है, मतलब ऑक्सीजन प्रोवाइड कराने के लिए लगी रहती हैं, तो उनमें भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है इस डिवाइस का, Jivan Vayu का। तो ये चीज़ आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। अब गाइस देखो बात हो रही है National Securities Depository Limited के बारे में। तो लिमिटेड है मतलब कि एक कंपनी की बात हो रही है, सिक्योरिटीज यहां पर लिखा हुआ है मतलब कि शेयर्स की बात हो रही है। तो ये कंपनी है जो कि शेयर्स को हैंडल करने का काम करती है, मैनेज करने का काम करती है। तो सिंपल सी चीज बस ये आपको एनएसडीएल के बारे में पता होना चाहिए, सिंपल सी चीज। एक कानून है डिपॉजिटरी एक्ट 1996 का, उसके तहत इसको स्टैब्लिश किया गया था इस पर्टिकुलर कंपनी को, एनएसडीएल को। हमारे कंट्री के अंदर जो इंडियन कैपिटल मार्केट में जो डीमटेरियलाइज्ड फॉर्म में जो सिक्योरिटीज रखी हुई हैं उसको हैंडल करने का इसका काम होता है, मेजोरिटी ऑफ सिक्योरिटीज को। अब आप बोलोगे सर ये तो समझ में आ रहा है डीमटेरियलाइज्ड फॉर्म क्या है, तो आपने डीमैट अकाउंट का नाम सुना है? डीमैट अकाउंट आपके बैंक वाले बोलते होंगे कि सर डीमैट अकाउंट खुलवा लो, मैडम डीमैट अकाउंट खुलवा लो।
राइट। तो आप जानते हैं कि डीमैट अकाउंट से आप जो है वो शेयर्स, सिक्योरिटीज वगैरह परचेज कर सकते हो, राइट। तो जो मेजोरिटी ऑफ सिक्योरिटीज जो होती है डीमटेरियलाइज्ड फॉर्म में, तो इंडियन कैपिटल मार्केट में, तो उसको हैंडल करने का इस कंपनी का काम होता है। ये कंपनी काम करती है इन्वेस्टर्स की मदद करते हुए, राइट, ब्रोकर्स की मदद करती है, दलालों की मदद करती है जो शेयर बाजार में हमें देखने को मिलते हैं, राइट। इसका मेन एम यह है कि इंडियन मार्केट प्लेस में सेफ्टी रहे, साउंडनेस रहे और डेवलप हो, तौर तरीके के सोल्यूशंस डेवलप हो, राइट, सेटलमेंट के, और एफिशिएंसी इंक्रीज हो इंडियन मार्केट प्लेसेस की, और कॉस्ट जो है, लागत जो है वो रिड्यूस हो, रिस्क रिड्यूस हो। तो इस पर ये मेनली काम करती है। बट इसका मोटा मोटा काम जो है वो इन्वेस्टर्स की, ब्रोकर्स की मदद करना, सहायता करना और सिक्योरिटीज को हैंडल करना जो डीमटेरियलाइज्ड फॉर्म में हमें देखने को मिलती है। That's it. इतनी चीजें बस आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। अब देखिए basmati का जो इशू है ये बहुत महीने से चल रहा है, मेरे ख्याल से पिछले दो तीन सालों से ये इशू हम लोग को देखने को मिल ही रहा है। इंडिया और पाकिस्तान में basmati चावल आप लोगों ने खाया होगा, तो उसी को लेकर पाकिस्तान और इंडिया के बीच में एक इशू है। तो दुनिया की लार्जेस्ट एक्सपोर्टर basmati राइस की कौन है? तो वो है इंडिया, याद रखिएगा। और इसने जो है वो geographical indication, protected geographical indication के लिए इंडिया ने, हम लोगों ने अप्लाई किया है कि हमें ये स्टेटस मिल जाए, पीजीआई स्टेटस यूरोपियन यूनियन की council on the quality scheme for agricultural products and food stuff में। तो जो यूरोपीय संघ की कृषि उत्पाद एवं खाद्य पदार्थ गुणवत्ता योजना परिषद जो है, ये जो काउंसिल है, तो इसकी जो हम लोग को प्रोटेक्टेड ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का जो इसका स्टेटस है वो इंडिया चाह रही है कि इंडिया को मिले, पाकिस्तान को ना मिले, राइट। तो इससे जो पूरी की पूरी जो ओनरशिप होगी basmati चावल को लेकर यूरोपियन यूनियन के अंदर, वो पूरी इंडिया के पास चली जाएगी। मतलब कि इंडिया से सिर्फ basmati चावल ही यूरोपियन यूनियन में डिलीवर किया जाएगा। कोई और दूसरी कंट्री इस स्टेटस को मिलने के बाद कोई दूसरी कंट्री basmati चावल या इस नाम से भी किसी राइस को जो है वो नहीं भेज सकती यूरोपियन यूनियन के मार्केट में। तो पूरी मोनोपोली basmati चावल की हमारे हमारे पास आ जाएगी। तो मुद्दा क्या है, इशू क्या है? तो पाकिस्तान जो है गाइस, ये इकलौती ऐसी दूसरी कंट्री है इंडिया के बाद जो कि basmati राइस को एक्सपोर्ट करती है पूरे दुनिया भर में, राइट। और पाकिस्तान ने इस मूव को अपोज किया है, जो इंडिया जो चाह रही है कि इंडिया को जो है ये मिल जाए प्रोटेक्टेड, इसका पूरा नाम क्या है? प्रोटेक्टेड ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, पीजीआई, याद रखना, प्रोटेक्टेड ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जो इंडिया चाह रही है यूरोपियन यूनियन से, तो इसका अपोज कर रही है, विरोध कर रही है पाकिस्तान, राइट। क्योंकि पाकिस्तान का खुद का जो एक्सपोर्ट है वो इसमें रुक जाएगा। जैसे मैंने अभी आपको समझाया कि इंडिया की मोनोपोली हो जाएगी और पाकिस्तान एक्सपोर्ट नहीं कर पाएगी यूरोपियन यूनियन के मार्केट में basmati को, तो इसको लेकर पाकिस्तान विरोध कर रही है। अब देखो, कुछ तो ऐसा हुआ होगा कि हम लोग जो है वो पीजीआई इस पर्टिकुलर टैग के लिए जो है वो हम लोग कोशिश कर रहे हैं, ये पीजीआई टैग के लिए, प्रोटेक्टेड ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के लिए यूरोपियन यूनियन से। तो हुआ यह है कि पाकिस्तान ने क्या हरकत पटकी पिछले साल, हरकत ही तो है ही वो, geographical indication registration protection act एक कानून इसने वाला लागू कर दिया, और जिसने इसका, इसने इस कानून के तहत इंडिया के, के जो एक्सक्लूसिव राइट्स हैं basmati राइस की एप्लीकेशन जो हमने प्रोवाइड कराई है इसको रजिस्टर करने के लिए, उसके एक्सक्लूसिव राइट को जो है वो खारिज करने के पर्पस के लिए इसने हरकत पटक दी है। और इंडिया मानती है और हम जानते हैं कि basmati राइस जो है वो इंडियन ओरिजिन प्रोडक्ट है, हमारा है। और हमने जो यूरोपियन यूनियन के ऑफिशियल जर्नल में जो अपनी एप्लीकेशन पब्लिश करी थी सितंबर 11 को, राइट, तो वो इसीलिए करी थी क्योंकि हमारा basmati प्रोडक्ट है। तो अब वो पाकिस्तान ने भी अपनी कंट्री के अंदर एक कानून बना दिया और फिर वो इस प्रकार से अपोज कर रही है, बोल रही है कि नहीं basmati प्रोडक्ट पाकिस्तान का भी है। और as per European Union official journal, European Union के ऑफिशियल जर्नल के तहत any country can oppose the application for registration of name pursuant to article 50 clause 2 A of regulations European Union of European Union Parliament and of Council of Quality Scheme for Agricultural Products and Foodstuffs within 3 months from the date of publication। तो हमने जब एप्लीकेशन जारी करी उसके बाद जो है वो पाकिस्तान ने अपोज करना शुरू कर दिया इस प्रकार से। तो ये हरकत हम लोग को पाकिस्तान की देखने को मिली। ये पता नहीं क्या दिक्कत दे रहा है ये, हाँ अब सही हो गया। पाकिस्तान क्या क्लेम करता है? तो पाकिस्तान का कहना है कि it is a major producer of basmati rice, कि basmati राइस का मेजर प्रोड्यूसर ही है। दो तीन जगहों पर basmati राइस उगने से मेजर प्रोड्यूसर नहीं बन जाता, ये पाकिस्तान को पता नहीं है। और इंडिया की एप्लीकेशन जो है वो एक्सक्लूसिव राइट की, सोल राइट की basmati राइस के ऊपर वो ठीक नहीं है, अनुचित नहीं है, मतलब अनुचित है, अनवारंटेड है। तो ये पाकिस्तान ने क्लेम किया। मई 2010 की बात है कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का स्टेटस जो है वो basmati राइस को मिला था। ये ये स्टेट ध्यान में रखना गाइस, ये स्टेट आपसे पूछी जा सकती है, अभी पहले भी मैंने बीच में आपको बताया था। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और पश्चिम उत्तर प्रदेश, इन स्टेट्स और इवन जम्मू एंड कश्मीर, इनके कुछ हिस्सों में उगाई जाने वाली basmati को भौगोलिक संकेत यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग का दर्जा दिया गया था 2010 में। याद रखना 2010, 2010 में basmati राइस का स्टेटस इन पर्टिकुलर स्टेट्स को मिला है। और ये हिमालयन स्टेट्स हम लोग को देखने को मिलती हैं, राइट, क्योंकि basmati राइस एक ऐसा राइस है जो कि हिमालयन जगहों पर जो उगाया जाता है तो वहां के उनको मतलब स्टेट्स को प्रोवाइड किया जाता है या उस क्षेत्र को प्रोवाइड किया जाता है। अभी कुछ समय पहले मध्य प्रदेश भी बोल रही थी कि हमारे यहाँ के चावल को basmati राइस का दर्जा दे दो, उसे बोल दो कि हमारे यहाँ पे उगने वाला चावल जो है वो अच्छी क्वालिटी का है, उसको basmati का नाम दे दो जिससे कि अच्छा एक्सपोर्ट हो सके। तो मना कर दिया, बोला कि नहीं ऐसा तो नहीं हो पाएगा, basmati राइस तो वही राइस होते हैं जो हिमालयन क्षेत्र पर उगते हैं और उसका स्टेटस ऑलरेडी कुछ स्टेट्स को मिल चुका है। तो देखो तीन चार बार आ चुका है ये वाला टॉपिक basmati राइस का, तो इन स्टेट्स के नाम बहुत अच्छे से ध्यान में रखना।
अब बात कर लेते हैं आपके ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग की। तो जीआई एक प्राइमरली एग्रीकल्चरल, नेचुरल या फिर मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स भी हो सकता है, जैसे कि हैंडीक्राफ्ट हो गए या इंडस्ट्रियल गुड्स भी हो गए। तो अगर मेंशन है इंडस्ट्रियल गुड्स के बारे में तो आपको गलत नहीं मेंशन करना है, इंडस्ट्रियल गुड्स को भी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिलता है। बट शर्त सिर्फ ये होती है कि वो गुड जो होना चाहिए, वो जो प्रोडक्ट होना चाहिए, वो एक लिमिटेड क्षेत्र पर ही या निर्धारित क्षेत्र पर ही उगना चाहिए या वहां पे बनना चाहिए, तब उसी प्रोडक्ट को जो है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग दिया जाता है। ज्योग्राफिकल नाम से ही समझ में आना चाहिए ना आपको, एक प्रोडक्ट जिस पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में अगर है उसके अलावा वो प्रोडक्ट या उस क्वालिटी का प्रोडक्ट और कहीं मिलता नहीं है, यानी कि उस क्षेत्र के लिए वो जो प्रोडक्ट जाना जाता है, तो ऐसे प्रोडक्ट को जो है वो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का दर्जा दिया जाता है। आप कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं और आपकी स्टेट में कौन से कौन से प्रोडक्ट्स को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिला है, नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखकर बताएं। और typically such a name conveys an assurance of quality and distinctiveness. तो ये जो नाम जो इसको प्रोवाइड हो जाता है ऐसे प्रोडक्ट को, तो ऐसे प्रोडक्ट की गुणवत्ता और विशिष्टता मतलब कि यूनिकनेस, राइट, और डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्टिवनेस मतलब कि वो अलग है दूसरे प्रोडक्ट से, तो उस चीज को इंश्योर करता है ये, राइट। और जो भी वहां के जो प्रोड्यूसर वगैरह जो होते हैं उनको बेनिफिट मिलता है, डुप्लीकेशन नहीं हो पाता ऐसे प्रोडक्ट्स का, तो उनको बेनिफिट मिलता है कि उनकी, उनकी एक प्रकार से मोनोपोली हो जाती है उस प्रोडक्ट के अंदर। जैसे कि दार्जिलिंग की चाय, हम बोलते हैं ना दार्जिलिंग टी फेमस, फेमस है क्योंकि दार्जिलिंग से चाय पत्ती वो हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो ये सब चीजें हैं इस प्रकार से। तो इसके क्या बेनिफिट होते हैं? तो एक बार किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग ग्रांट कर दिया जाता है तो कोई और दूसरा प्रोड्यूसर उसका मिसयूज नहीं कर सकता, उस नाम का, उस नाम से नहीं बेच सकता वो सिमिलर प्रोडक्ट को मार्केट में, राइट। वैसे होते हैं कुछ डुप्लीकेशन वगैरह हम लोग को फर्जी चीजें देखने को मिलती हैं, बट जो इस प्रकार से फर्जीवाड़ा करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी होती है। इसमें कस्टमर को भी बेनिफिट मिलता है, कस्टमर बिल्कुल सं-, मतलब संतुष्ट रहता है, उसको पता रहता है कि हाँ ये जो प्रोडक्ट परचेज कर रहा है वो डुप्लीकेट नहीं है, वो आ रहा है वहीं से जहां से, जहां का ये प्रोडक्ट मैं परचेज कर रहा हूँ। जैसे basmati राइस, तो कंज्यूमर्स को पता है कि हाँ हिमालयन क्षेत्र में उगने वाली ये यूनिक टाइप की जो राइस है ये, ये मिल रही है कस्टमर्स को, और पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में basmati राइस बिकती है। आप दूसरी कंट्री में जाइएगा इंडियन सुपरमार्केट में तो आपको वहां पर basmati राइस भी मिलेगी। और who is a registered proprietor of a geographical indication, GI का रजिस्टर्ड प्रोप्राइटर कौन हो सकता है? तो कोई भी एसोसिएशन पर्संस के हो सकते हैं, प्रोड्यूसर्स के, ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, या कोई अथॉरिटी हो सकती है जिसे एस्टैब्लिश किया गया है कानून के थ्रू, वो रजिस्टर्ड प्रोप्राइटर के तौर, तौर पर एस्टैब्लिश हो सकती है। यानी कि कोई भी व्यक्ति जो कि उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करता हो, जो उसका प्रोड्यूसर हो, और their name should be entered in the register of geographical indication as registered proprietor for the geographical indication applied for. तो उस व्यक्ति का जो नाम है या उस कंपनी का, ऑर्गेनाइजेशन का, वो फिर रजिस्टर हो जाता है, राइट। और कितने समय के लिए ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग वैलिड होता है, तो ये भी एक बड़ा क्वेश्चन है, तो याद रखना 10 साल। ये चीज आपसे डायरेक्टली पूछी जाएगी गाइस कि कितने सालों के लिए जीआई टैग वैलिड रहता है, तो 10 सालों के लिए वैलिड रहता है।
इसको रिन्यू भी किया जा सकता है, जैसे ही 10 साल का पीरियड होता है, खत्म होता है तो और 10 साल के लिए इसको फिर से रिन्यू करवाया जा सकता है। और देखो एक और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग जो है उसका एग्रीमेंट कौन करता है और कौन इसे रेगुलेट करता है। तो इंटरनेशनल लेवल की बात करें गाइस तो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन कवर्ड है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अंदर और Paris convention for protection of industrial property के अंडर, और ज्योग्राफिकल इंडिकेशन को रेगुलेट किया जाता है, गवर्न किया जाता है किसके द्वारा? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की ट्रिप्स के द्वारा, agreement on trade related aspects of intellectual property rights, इसके द्वारा रेगुलेट किया जाता है। याद रखना इंटरनेशनल लेवल पर डब्ल्यूटीओ जीआई टैग्स को जो है वो रेगुलेट करती है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन को रेगुलेट करती है, और इस पर एक हम लोग को पेरिस कन्वेंशन भी देखने को मिलता है जो कि प्रोटेक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी का नजर आता है। और इंडिया के अंदर ज्योग्राफिकल इंडिकेशन को geographical indication of goods registration and protection act 1999 के तहत जो है वो एडमिनिस्टर किया जाता है, जो कि सितंबर 2003 में लागू हुआ था। और पहला प्रोडक्ट जो था वो दार्जिलिंग टी थी, याद रखिएगा। 2004 और 5 में जो है वो दार्जिलिंग चाय को जो है वो ये दिया गया था ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग, पहला प्रोडक्ट दार्जिलिंग टी। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिसको आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। अब बात करेंगे न्यू शेफर्ड रॉकेट सिस्टम के बारे में। न्यू शेफर्ड रॉकेट सिस्टम, तो अमेजॉन के फाउंडर हैं और बिलियनियर हैं जेफ बेजोस। इनकी स्पेस कंपनी का क्या नाम है? Blue origin. याद रखिएगा ब्लू ओरिजिन किसकी कंपनी है? तो अमेजॉन के बॉस की कंपनी है, जेफ बेजोस की कंपनी है। इसने रिसेंटली एक ऑनलाइन ऑक्शन जो है वो कंक्लूड किया, खत्म किया एक पहली सीट के लिए। अभी कुछ दिनों पहले ही मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि इनका जो न्यू शेफर्ड है ये एक रॉकेट सिस्टम हमें देखने को मिल रहा है जो कि टूरिस्ट को स्पेस पर लेकर जाएगा। और सबसे पहले बिलियनियर जो कि स्पेस में जाने वाले हैं इस रॉकेट में वो है जेफ बेजोस। और इनके साथ कौन-कौन जाएगा उसको लेकर अभी एक बोली लगी थी, राइट, बहुत पैसा छापा भी इन लोगों ने, राइट। और विनिंग बीडर जो है, बिडर जो है वो फ्लाई करेंगे न्यू शेफर्ड में और जेफ बेजोस के साथ और उनके भाई के साथ। और पहला ह्यूमन फ्लाइट कही जा रही है कि 20 जुलाई को, अ, होगी, कंडक्ट होगी। और 20 जुलाई को ही क्यों, ये डेट क्यों डिसाइड करी, तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि 20 जुलाई को ही क्यों जा रहा है ये न्यू शेफर्ड। तो देखो 20 जुलाई को बावनवीं एनिवर्सरी हम लोग को नील आर्मस्ट्रॉन्ग की और बज एल्ड्रिन की देखने को मिलती है। तो बज एल्ड्रिन जरूर याद रखना, नील आर्मस्ट्रॉन्ग तो सभी लोग को याद है, पहले व्यक्ति जिन्होंने मून पर 20 जुलाई को कदम रखा था। क्या मुझे आप बता सकते हो 20 जुलाई को वो ईयर कौन सा था, किस साल पर जो है वो कदम रखा था और किस मिशन के थ्रू जो है वो गए थे ऊपर स्पेस में, किस मिशन के थ्रू गए थे, जरा ये आप मुझे बताइए नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर कि किस मिशन के थ्रू नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बज एल्ड्रिन जो है वो मून पर गए थे, बताओ। तो ये वो दिन था, ईयर आप मुझे बताइएगा और किस मिशन के थ्रू ये गए थे वो बताइएगा। और 20 जुलाई को ये गए थे और 20 जुलाई को ही बताया जा रहा है कि ये लॉन्च करने वाले हैं अपने इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को, स्पेस फ्लाइट को। और 7600 लोगों से भी ज्यादा लोगों ने रजिस्टर किया इस चीज के लिए, इस बिडिंग के लिए। 159 कंट्रीज के ये लोग थे जिन्होंने सीट्स के लिए जो है वो, अ, बिडिंग करी। तो आप सोचो कितना पैसा जो है वो लगाया होगा। और बिडिंग किसके पास गई? 28 मिलियन यूएस डॉलर जिसने लगाए हैं वो जीत गया, बोली लगाकर जीत गया एक व्यक्ति, राइट। 28 मिलियन यूएस डॉलर, तो बहुत पैसा है भैया। ये कितना होगा? मेरे ख्याल से ये 205 करोड़ कुछ होगा, राइट। आज की रेट के हिसाब से अगर हम बात करें तो उसी के आसपास कुछ होगा ये 205 करोड़ या उससे ज्यादा। एक बार आप बताइएगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पे लिखकर किसको पता है। तो कितना पैसा देखो लोगों, लोगों ने एक सीट खरीदी 200 करोड़ से ज्यादा में। तो न्यू शेफर्ड जो है गाइज, ये एक रॉकेट सिस्टम है। आइए इसकी बात करते हैं। तो ये रॉकेट सिस्टम है, ये टूरिस्ट को स्पेस में ले जाएगा सक्सेसफुली। ये सिस्टम बनाया है ब्लू ओरिजिन ने, याद रखना अमेजॉन की कंपनी यानी कि जेफ बेजोस की कंपनी ब्लू ओरिजिन, आपको ध्यान में रखना है। न्यू शेफर्ड का नाम जो रखा गया है वो एक एस्ट्रोनॉट के नाम पर रखा गया है जिनका नाम है एलन शेफर्ड, और ये पहले अमेरिकन थे जो कि स्पेस पे गए थे। पहले इंडियन जो स्पेस पे गए थे इंडियन जमीन से, बताइए कौन थे वो? पहले इंडियन जो स्पेस पे गए थे इंडियन जमीन से बोला मैंने, तो वो कोई नहीं है अभी तक, बट हाँ आने वाले समय में जाने वाले हैं। उसके लिए हमारा एक मिशन है जिस मिशन का नाम है मिशन गगनयान, राइट। तो उसके थ्रू हमारे इंडिया की जमीन से जो है वो, अ, पहले व्योमनॉट हम लोग को देखने को मिलेंगे। V Y O M N A U T, astronaut जो होते हैं ना, तो इंडिया से उड़ने वाले एस्ट्रोनॉट को व्योमनॉट बोला जाएगा, राइट। तो ये चीज भी आप फैक्ट ध्यान में रखना। और दूसरी बात आपको ये भी ध्यान में रखनी है कि जो राकेश शर्मा जी जो थे, जो आपके दिमाग में ये जवाब आया होगा कि सर राकेश शर्मा भी तो गए थे स्पेस पे, पहले इंडियन थे, तो वो पहले इंडियन थे बट वो इंडिया की जमीन से नहीं गए थे। कहाँ से गए थे वो जरा बताओ मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर। और उन्हें कॉस्मोनॉट कहा गया है, तो आप समझ जाएंगे कि कॉस्मोनॉट जो है वो किस जगह से, अ, मतलब फ्लाई किया था उन्होंने, किस जगह से गए थे, तो उस जगह से जाने वाले एस्ट्रोनॉट को कॉस्मोनॉट कहा जाता है। और अमेरिका के लिए तो एस्ट्रोनॉट ही शब्द उपयोग में लिया जाता है, राइट। चलो आगे की चर्चा करते हैं। हाँ, तो पहले अमेरिकन थे जो ये स्पेस पे गए थे, एलन शेफर्ड, तो ये चीज भी ध्यान में रखनी है। It offers flight to space over 100 kilometre above the earth, धरती से 100 किलोमीटर ऊपर जो है वो जाएगा ये स्पेसक्राफ्ट, राइट। और, अ, वहां पर रहेंगे लोग, एकोमोडेशन प्रोवाइड कराएगा। और सिस्टम जो है ये फुली रीयूजेबल है, यानी कि ये ऐसा रॉकेट है वापस जैसे एलॉन मस्क की स्पेस एक्स कंपनी ने जो बनाया था ना रॉकेट, तो वैसे ही ये उसी टाइप का रॉकेट है। वर्टिकल, अ, टेक ऑफ करेगा और वर्टिकल लैंडिंग इसके स्पेस व्हीकल की देखने को मिलेगी। ऐसा का ऐसा सीधा ऊपर जाएगा, ऐसा का ऐसा सीधे नीचे आ जाएगा, राइट। तो ये चीज इसकी है। साइंटिफिक ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या इस मिशन के हमें देखने को मिल रहे हैं, तो रॉकेट सिस्टम को कुछ इस प्रकार से डिजाइन किया गया है कि ये एस्ट्रोनॉट्स को और रिसर्च पेलोड्स को लेकर जाएगा करमान लाइन पे, जो कि इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड बाउंड्री है स्पेस की। तो करमान लाइन भी ये चीज ध्यान में रखना, करमान लाइन जो है वो क्या है, तो ये इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड बाउंड्री है स्पेस की, तो याद रखिएगा करमान लाइन बाउंड्री है स्पेस की।
और आइडिया जो है गाइस वो ये है कि इजी और कॉस्ट इफेक्टिव एक्सेस स्पेस तक पहुंचाना, जिससे कि एकेडमिक रिसर्च स्पेस पर बहुत सस्ते दाम में की जा सके, कॉर्पोरेट टेक्नोलॉजी डेवलप हो सके, एंटरप्रेन्योरियल वेंचर्स और भी काफी सारी चीजें हो सके। इनमें से टूरिज्म भी एक है जिसको आप इंक्लूड कर सकते हैं, राइट। तो ये सब चीजें हम लोग को इस मिशन की देखने को मिल रही है, या फिर इस स्पेसक्राफ्ट की न्यू शेफर्ड रॉकेट सिस्टम की हमें देखने को मिल रही है। तो ये चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब बात करेंगे एक हम लोग Stockholm International Peace Research Institute की एक रिपोर्ट के बारे में। तो 2021 की ईयर बुक की ये रिपोर्ट सामने हम लोग को नजर आ रही है। तो इसने अपनी ईयर बुक रिलीज करी है, ईयर बुक 2021 सिप्री ने। ये स्वीडिश थिंक टैंक हम लोग को देखने को मिलती है। इंडिया के अंदर इसने एस्टिमेट लगाया कि 156 न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, हमारे पास 156 न्यूक्लियर वेपन्स हैं, तो ये इसने बताया, राइट। और 2021 के स्टार्टिंग में, और हमने 6 और न्यूक्लियर वेपन्स को बढ़ा लिया है। पहले हमारे पास 150 जो है वो हुआ करते थे, इस साल के स्टार्टिंग में 156 हो गए। और पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स हमसे कम है या हमसे ज्यादा है? तो हमसे ज्यादा है। 2020 में 160 थे, 5 और इसने बढ़ा लिए अपने वॉरहेड्स को, राइट। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। और चाइना के पास कितने हैं? तो 2020 के स्टार्टिंग में 320 थे, तो उसने अब 350 कर लिए हैं। और नॉन न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्रीज हमें देखने को मिलती हैं, United States, Russia, UK, France, China, India, Pakistan, Israel और नॉर्थ कोरिया। तो किन किन कंट्रीज के पास न्यूक्लियर है, न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्रीज हैं, तो आप लोग को ये 9 कंट्रीज का नाम ध्यान में रखना है। और इन सभी के पास 13,080 न्यूक्लियर वेपन्स हैं 2021 में, तो ये रिपोर्ट ने बताया है। और रशिया और यूएसए को अगर आप साथ में मिला दो तो पूरे दुनिया भर में जितने भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं उसके 90% रशिया और यूएसए के पास हमें देखने को मिलते हैं। तो अब चिंता वाली बात क्या बताई जा रही है? तो ओवरऑल नंबर जो वॉरहेड्स के जो है गाइस ग्लोबल मिलिट्री स्टॉकपाइल्स के पास, तो आज की डेट में हम देख रहे हैं कि लगातार इंक्रीज हो रहा है। पाकिस्तान ने भी इंक्रीज कर लिया, इंडिया ने भी जो है वो इंक्रीज किया है कि नहीं। तो ये सब चीजें हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये एक प्रकार का संकेत है कि जो ट्रेंड जो हम लोग को आज की डेट में देखने को मिल रहा है कि न्यूक्लियर आर्सेनल जो है उसको पूरे दुनिया भर में कम करना है, तो वो कम नहीं हो रहे हैं। जो हम लोग आज की डेट में सोच रहे हैं ना कि न्यूक्लियर वेपन्स और इतने सारे हमारे पास, जैसे एनपीटी की बात करें, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की बात करें, तो इस प्रकार की ट्रीटी वगैरह है, किसी काम की नहीं हम लोग को देखने को मिल रही है। लगातार कंट्रीज जो है वो अपने न्यूक्लियर वॉरहेड्स को इंक्रीज ही कर रही है। सब फालतू की बात है कि वो रोकेंगी या उसको जो है वो कम करेंगी, राइट। तो ये रिपोर्ट जो है वो सिप्री की हम लोग हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये सब रिपोर्ट्स आपके लिए काम की है, specially mains point of view से। और देखिए सबसे बड़ा बड़ी चिंता वाली बात यह है कि भारत और पाकिस्तान परमाणु युद्ध की सीमा पर एक दूसरे की सुरक्षा को खतरनाक रूप से कमजोर करने वाली नई टेक्नोलॉजीज और कैपेबिलिटीज की खोज में है।
कि दोनों इस प्रकार की चीजों को खोज रही हैं टेक्नोलॉजी की, कि इंडिया भी खोज रही है, पाकिस्तान भी खोज रही है, कि अगर पाकिस्तान कुछ भी करता है, जैसे कि आपको पता ही है गाइस कि हम लोग जो है वो रशिया से क्या क्या चीज परचेज कर रहे हैं, S four hundred surface to air defence missile system, और ये हम लोगों ने इसकी डील जो है वो कर भी ली है रशिया के साथ, जिससे यूएसए जो है वो चिढ़ गया था। तो ऐसी ही कुछ टेक्नोलॉजीज इस प्रकार की डिफेंस टेक्नोलॉजीज इंडिया भी ले रही है और ढूंढ भी रही है, पाकिस्तान भी कर रही है, जिससे कि एक दूसरे की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज को अंडरमाइन किया जा सके, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। और भारत पाकिस्तान भविष्य में किसी संकट कालीन स्थिति के दौरान गलत अनुमान या गलत व्याख्या की वजह से अपने परमाणु हथियार का उपयोग करने में ठोकर खाने का जोखिम उठा सकते हैं। इंडिया पाकिस्तान के बीच में अगर इश्यूज जो है वो बढ़ेंगे तो ये एक इस रिपोर्ट में बताया गया है कि मिसकैलकुलेशन या मिस इंटरप्रिटेशन के कारण फ्यूचर में क्राइसिस हो सकता है, न्यूक्लियर वेपन्स का उपयोग किया जा सकता है। चाइना भी अपनी प्रोफाइल को बढ़ा रहा है, चीन की उभरती हुई छवि जो हमें देखने को मिल रही है, पर, परमाणु हथियार संपन्न राष्ट्र के रूप में चीन की उभरती हुई छवि भारत की सुरक्षा चुनौतियों को बढ़ा रही है, इंडिया की सिक्योरिटी को, को कंपाउंड कर रही है, राइट। तो इसलिए भी तो अब अभी चाइना और इंडिया के बीच में इशू है ही, और चाइना और पाकिस्तान के बीच में बढ़ती हुई दोस्ती भी हम लोग को नजर आ रही है, तो इसको लेकर इंडिया की सिक्योरिटी जो है वो थोड़ी सी गड़बड़ा रही है, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। अब देखिएगा इस न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर इंडिया का क्या स्टैंड हम लोग को देखने को मिलता है। तो हम जिस पॉलिसी का उपयोग करते हैं वो है नो फर्स्ट यूज पॉलिसी, पहले इस्तेमाल ना करने की नीति हम लोग अपनाते हैं कि कोई भी न्यूक्लियर वाली कंट्री होगी, न्यूक्लियर वेपन वाली कंट्री, तो उस, उसमें हम पहले न्यूक्लियर वेपन का उपयोग नहीं करेंगे और हम लोग बिल्कुल भी न्यूक्लियर वेपन का उपयोग नहीं करेंगे ऐसी कंट्रीज के ऊपर जो नॉन न्यूक्लियर वेपन की होगी। तो ये हमारी पॉलिसी है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। बट हाँ, अगर सामने वाली कंट्री ने यूज किया तो हम तो उसको तोड़ ही डालेंगे, राइट। और कॉन्फ्रेंस ऑन डिसआर्मामेंट को भी इंडिया सपोर्ट करती है, राइट, कि जो कि एक वर्ल्ड की single multilateral disarmament negotiating forum हमें देखने को मिलती है। तो इंडिया इस चीज को सपोर्ट करती है कि डिसआर्मामेंट को, कि कंट्री जो है वो धीरे धीरे करके न्यूक्लियर वेपन्स को कम करें। अब आप बोलोगे सर इंडिया सपोर्ट कर रही है, बट अब आप देख रहे हो कि इंडिया ने अपने वेपन्स को बढ़ाया, तो ऐसे कैसे सपोर्ट है? तो देखो गाइस, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी हमें बताती है कि पाकिस्तान वेपन्स बढ़ा रही है, राइट, अपने न्यूक्लियर वेपन को, चाइना अपने न्यूक्लियर वेपन को बढ़ा रही है, तो हमें भी तो सिक्योर रहना पड़ेगा ना, राइट। नेक टू नेक थोड़ी सी दिखानी पड़ेगी कि भाई हम भी जो है वो बढ़ा सकते हैं अगर तुम बढ़ाओगे तो, राइट। तो हमें भी जो है वो अपना होल्ड रखना पड़ेगा, मतलब नेक टू नेक, नहीं तो दिक्कत आ सकती है। वैसे नेक टू नेक तो है नहीं, दोनों कंट्रीज के पास ज्यादा ही है हमसे, राइट, बट फिर भी हमें बढ़ा बढ़ा के तो रखना पड़ेगा, अगर वो बढ़ा रही है तो हमें भी बढ़ाना पड़ेगा। तो इस रेशियो को तो मेंटेन करना जरूरी है ना, नहीं तो कल को, और आप जान ही रहे हो कि पाकिस्तान और चाइना की बड़ी घनिष्ठ दोस्ती हम लोग को देखने को मिल रही, तो सब चीजें देखनी पड़ती है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से।
राइट। तो ये वाली चीज़ है। और इंडिया जो है वो कमिटेड है कि नेगोशिएशन के बारे में भी fissile material cut off treaty के, जो कि हम लोग को इसी के अंदर देखने को मिलती है, डिसआर्मामेंट के अंदर ही देखने को मिलती है। तो इंडिया मेनली कमिटेड है कि वो जो है वो डिसआर्मामेंट करेगी, राइट। बट बात है ना कि आसपास अगर आप देखोगे, अगर उसमें, और वैसे हमारी नेबरिंग कंट्री सबसे ज्यादा खतरा होता है कौटिल्य की, आपने फोर फोल्ड एट फोल्ड पॉलिसीज के बारे में पढ़ा होगा, राइट, जिसमें बाकायदा बताया हुआ है कि आपकी बगल वाली जो कंट्रीज हैं वो आपकी हमेशा दुश्मन रहती हैं, है ना, तो उनसे फिर मतलब पावर रखनी पड़ती है ना, जरूरी भी है। तो अब देखो, अब बात करेंगे ऑपरेशन ओलिवा के बारे में। ये ऑलिव रिडले टर्टल्स को लेकर एक ऑपरेशन है। तो देखिए इसके बारे में हालांकि मैं पहले भी आप लोग को बता चुका हूं। तो हमारे जो भारतीय तट रक्षक बल है, इंडियन कोस्ट गार्ड जो हमारे हैं, तो उन्होंने ऑलिव रिडले कछुओं की रक्षा के लिए ऑपरेशन ओलिविया हेतु एक विमान को सेवा में लगाया है। इंडियन कोस्ट गार्ड की कुछ बात करते हैं गाइस, तो ये हमारी आर्म्ड फोर्स है। अक्सर जब भी, भी बात होती है आर्म्ड फोर्सेस की तो लोग बाग सिर्फ Indian navy, Indian air force और इंडियन आर्मी को याद रखते हैं और इंडियन कोस्ट गार्ड को याद नहीं रखते। बट ये हमारी आर्म्ड फोर्स है, तो हमारी चार इंडियन आर्म फोर्स के अंदर चार फोर्सेस हम लोग को देखने को मिलती हैं। और सर्च एंड रेस्क्यू है ये, और मैरीटाइम लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है ये, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आती है। 1978 में इंडियन कोस्ट गार्ड को स्टैब्लिश किया था, याद रखना है। और सतह और वायु दोनों स्तर पर कार्य करने में सक्षम है ये, सरफेस और एयर ऑपरेशन दोनों कंडक्ट करती है और विश्व के सबसे बड़े तट रक्षक बलों में से एक है ये। तो ये इसकी खासियत हमें देखने को मिलती है। ऑपरेशन ओलिवा की बात करें गाइस, तो हर साल इंडियन कोस्ट गार्ड जो है ये ऑपरेशन कंडक्ट करती आ रही है 1980 से, जिसके तहत ये ऑलिव रिडले टर्टल्स को प्रोटेक्ट करती है, राइट। कि जो ओडिशा की जो कोस्ट लाइन हमें देखने को मिलती है, जहां पर ब्रीडिंग और नेस्टिंग ग्राउंड होता है इन टर्टल्स का नवंबर से दिसंबर के पीरियड में, तो उनको जो है वो रक्षा करती है। वहां पर आकर भारी मात्रा में वो अंडे देते हैं। तो आप मुझे बताएंगे कि किस बीच पर ये अंडे आकर देते हैं या कौन सी ऐसी जगह है इनकी जहां पर ऑलिव रिडले टर्टल्स आकर अंडे देते हैं। कुछ दिनों पहले ही मैंने इस चीज को आप लोग को पढ़ाया हुआ है। और इसके अलावा जितनी भी अनलॉफुल ट्रॉलिंग एक्टिविटीज होती है, ट्रॉलिंग एक्टिविटीज मतलब कि इस प्रकार से जो हम लोग को देखने को मिलता है कि कछुओं को ले जाया जाता है या, या नेट वगैरह डालकर कछुओं को की स्मगलिंग करी जाती है, तो इसको रोका जाता है। और राउंड द क्लॉक सर्वेलेंस होता है यहाँ पर, राइट। ये नवंबर से ही शुरू हो जाता है, राइट। और इसमें जो कोस्ट गार्ड्स वगैरह जो होते हैं, जैसे कि फास्ट पेट्रोल वेसल्स इनके लग जाते हैं, तैनात हो जाते हैं, air cushion vessels, interceptor craft और डॉर्नियर एयरक्राफ्ट, तो ये बिल्कुल वहां पर रुड़की के पास हम लोग को देखने को मिलते हैं, जहां पर ब्रीडिंग होती है इनकी कछुओं की, तो वहां पर ये सभी सर्विस जो है वो तैनात हो जाती है, round the clock surveillance surveillance provide करती है। और नवंबर 2020 से लेकर मई 2021 के पीरियड में इंडियन कोस्ट गार्ड ने 225 शिप डेज जो है, यानी कि 225 दिनों तक, और 388 एयरक्राफ्ट आवर्स जो है वो आ, मतलब लगाए हैं, कंट्रीब्यूट किए हैं, और इसमें लगभग साढ़े तीन लाख टर्टल जो है उनको प्रोटेक्शन दी, जिससे कि वो ओडिशा के कोस्ट में आकर अंडे जो है वो दे दें। और ऑलिव रिडले टर्टल की बात करें गाइस, तो ऑलिव रिडले टर्टल जो है गाइस ये smallest, one of the smallest और मोस्ट अबंडेंट सी टर्टल्स हम लोग को पूरे दुनिया भर में देखने को मिलते हैं। और ये टर्टल जो होते हैं वो कार्निवोर होते हैं, छोटी मोटी छोटी मोटी मछलियां खाते हैं और इनका कलर जो है वो ऑलिव है, तो इसलिए जो है वो इन्हें ऑलिव रिडले टर्टल जो है वो कहा जाता है। ये हजारों किलोमीटर तक जो है वो तैरते हैं, राइट, और फिर खाने के लिए और मेटिंग वगैरह के लिए, राइट, हजार किलोमीटर तक का सफर जो है वो तय करते हैं। और इन्हें जो है वो जाना जाता है मास नेस्टिंग के लिए, जिसे बोलते हैं अरीबाडा। तो अगर क्वेश्चन आ जाए अरीबाडा क्या है या अरीबदा क्या है, तो ये मास नेस्टिंग इसे कहा जाता है, भारी मात्रा में ये अंडे देते हैं, राइट। और जहां पर थाउजेंड्स ऑफ फीमेल्स आती हैं, भारी मात्रा में मादाएं आती हैं और बीच में अंडे देती हैं और सेम बीच पर आकर ये अंडे देती हैं। इनके हैबिटेट की बात करें, पैसिफिक, अटलांटिक और इंडियन ओशन पर ये पाए जाते हैं। ओडिशा के अंदर हम लोग को गहीर माथा मरीन सेंचुरी देखने को मिलती है। याद रखना है आपको इसका नाम, गहीर माथा समुद्री अभ्यारण्य, राइट, मरीन सेंचुरी। और ये दुनिया की सबसे largest rookery of the sea turtle हमें देखने को मिलती है, जहां पर आकर सी टर्टल जो होते हैं वो आकर अंडे देते हैं। तो ये आप लोग को मरीन सेंचुरी ध्यान में रखनी है, ओडिशा की है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल की कैटेगरी में है, याद रखना। सीआईटीईएस के अपेंडिक्स वन में प्रोटेक्शन इनको हासिल है। हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल वन में, यानी कि सबसे ज्यादा हम इस, इसको प्रोटेक्शन जो है वो हासिल है। इनको खतरा किससे है, तो ऑब्वियस बात है स्मगलिंग वगैरह से खतरा है। इनका शिकार कर लिया जाता है, इनको खाया जाता है, इनके शेल को बेचा जाता है, इनके लेदर के लिए, इवन इनके अंडे के लिए इनका शिकार हो जाता है। और मोस्ट सीवियर थ्रेट जो है वो है एक्सीडेंटल किलिंग थ्रू इंटेंगलमेंट। कई बार क्या होता है, ये ट्रॉल नेट्स वगैरह जो होते हैं ना, कई बार मछुआरों के जो हम लोग को ये नेट्स देखने को मिलते हैं तो उसमें फंसकर बेचारे ये मर जाते हैं, राइट। तो ये सब चीजें हम लोग को देखने को मिलती है। कई बार जो शिप के नीचे जो हम लोग को पंखे देखने को मिलते हैं तो उससे भी कट के ये मर जाते हैं। तो ये सब चीजें हम लोग को देखने को मिलती है। और प्लास्टिक्स जो आज की डेट में बढ़ता जा रहा है, राइट, तो वो, वो उनके लिए खतरा है। फिशिंग नेट इनके लिए खतरा है। डिस्कार्डेड नेट होता है, कई बार मछुआरों के जो वो होते हैं ना नेट्स वगैरह जो होते हैं, जाल वगैरह होते हैं, खराब हो जाते हैं, पानी समुद्र में ही छूट जाते हैं, तो वो खतरा है, नीचे फंस जाते हैं बेचारे और फिर मर जाते हैं। और, और भी दूसरे गार्बेज जो टूरिस्ट के द्वारा डंप किए जाते हैं और फिशिंग वर्कर्स के द्वारा डंप किए जाते हैं, तो वो सबको खाकर भी बेचारे मर जाते हैं। तो ये सब चीजें इनकी हमें देखने को मिलती है, खतरा है। दूसरे इनिशिएटिव क्या है गाइस, तो to reduce the accidental killing in India. India के अंदर एक्सीडेंटल किलिंग जो होती है, मतलब ये कछुए एक्सीडेंटली जो मर जाते हैं उसको कम करने के लिए ओडिशा सरकार ने मैंडेटरी कर दिया है ट्रॉल्स के लिए कि वो सिर्फ टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस का उपयोग करें, मतलब कि उनका जाला ऐसा होना चाहिए कि टर्टल उस जाले में ना फंसे, राइट। एक नेट स्पेशली डिजाइंड है जिसके अंदर एग्जिट कवर होता है कि जहां से टर्टल जो है वो एस्केप कर जाए, राइट। तो इस प्रकार के नेट्स का उपयोग करने के लिए ओडिशा सरकार ने मैंडेटरी किया हुआ है, राइट। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आप लोग को आइडिया होना चाहिए। अब देखो गाइस, पैसिफे के बारे में हम बात करेंगे जो कि एक स्काई सर्विंग प्रोजेक्ट है।
इस पर्टिकुलर आर्टिकल में कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी है। पहली बात तो ये पैसिफे प्रोजेक्ट जो है वो आपको बता देगा इस कि इस, इसके अंदर एक इंस्ट्रूमेंट है, राइट, जिसका नाम है wide area linear optical polarimeter, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है जिसे हम लोग डेवलप कर रहे हैं। इंडिया की inter university centre for astronomy and astrophysics develop कर रही है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है इस पैसिफे प्रोजेक्ट के अंदर आपको पता होना चाहिए। दूसरी चीज, ये पैसिफे प्रोजेक्ट है क्या? तो polar areas stellar imaging in polar polarisation high accuracy experiment, तो ये इसका फुल फॉर्म है पैसिफे का, international collaborative sky surveying project है। तो देखो इंटरनेशनल कोलैबोरेटिव यानी कि मल्टी कंट्रीज का ये प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिलता है। इसके अंदर कौन सी कौन सी कंट्री शामिल है इस प्रोजेक्ट में, तो उन कंट्रीज का बस आपको थोड़ा सा नाम पता होना चाहिए, राइट। तो जैसे कि इसमें USA, Greece, India, right, Norway, ये सब कंट्रीज इसके अंदर हमें टोटल, और साउथ अफ्रीका, तो ये पांच कंट्री हमें देखने को मिलती हैं जो कि इसमें शामिल हैं इस प्रोजेक्ट के लिए, राइट, जो कि मिलकर काम कर रही हैं किस, किसके ऊपर, पोलराइजेशन के ऊपर। अब आप बोलोगे सर ये पोलराइजेशन क्या है ये बताओ, तो ये चीज बस आपको पता होनी चाहिए कि एस्ट्रोनॉमिकल पोलैरीमेट्री क्या होती है। तो ये एक टेक्निक होती है पोलैरीमेट्री जो कि मेजर करती है लाइट के पोलराइजेशन को। अब पोलराइजेशन क्या होता है, ये एक प्रॉपर्टी होती है लाइट की जो कि रिप्रेजेंट करती है कि लाइट वेव ऑक्सीलेट्स होती है। देखो होता क्या है कि आसमान में या फिर गैलेक्सीज की मैं बात करूं तो बहुत सारा डस्ट है गैलेक्सी में, आपने पढ़ा होगा इसके बारे में, डस्टी, हम लोग को बहुत ज्यादा डस्ट वगैरह देखने को मिलती है गैलेक्सी के अंदर, स्पेस में, राइट, स्काई में। तो ये जो डस्ट होती है इससे जब कोई लाइट आती है, अब देखो इसके पीछे कोई सेलेस्टियल बॉडी होगी, अब उससे कोई लाइट रिफ्लेक्ट होकर आ रही होगी, तो इस डस्ट के कारण क्या होती है, लाइट स्कैटर हो जाती है, फैल जाती है। तो हमें क्या देखने को मिलता है, ये एक टेक्निक जो होती है पोलैरीमेट्री, जो कि लाइट के पोलराइजेशन को मेजर करती है। जो लाइट जो स्कैटर हो जाती है ना, तो इसको मेजर करती है, और ये एक पावरफुल टूल है जो कि अलाउ करती है एस्ट्रोनॉमर्स को इसका पता लगाने के लिए कि ये सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट जो है वो कहां पर है। अब देखो एक जगह से आप जैसे आप देखोगे कि ऐसे ऐसे आप इस तरफ खड़े हुए हो, ठीक है, आप इस तरफ खड़े हुए हो, आप देख रहे हो कि ऐसे ऐसे लाइट जो है वो आ रही है। अब आप थोड़ी ना पता लगा पाओगे कि ये लाइट जो है वो कहां से आ रही है। अब जैसे कि आप सोचोगे कि चलो ये लाइट मैं इसका पता लगाता हूं, तो आप डायरेक्शन लेस हो गए, लाइट आ रही है यहां से बट स्कैटर हो गई, बट आपको एग्जैक्टली पता नहीं लगेगा कि लाइट जो है वो कहां से आई, तो आप उस बॉडी तक या फिर उस ऑब्जेक्ट तक नहीं पहुंच पाओगे। तो ये जो पोलैरीमेट्री जो होती है, ये एक टेक्निक होती है जो कि पता लगा के देती है एस्ट्रोनॉमर्स को कि वो सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट कहां पर है और वो लाइट कहां से आ रही है। जो कॉमेट जो होते हैं ना, बहुत दूर दराज की गैलेक्सीज में जब वो पास होते हैं तो पता नहीं लग पाता है कि कहां से आ रहे हैं वो, इन डस्ट के कारण, क्योंकि लाइट स्कैटर हो जाती है। तो ये टेक्निक के थ्रू पता लग जाता है। तो दूर दराज हमें देखने को मिलता है कि स्पेस में कोई ऑब्जेक्ट है और उस ऑब्जेक्ट से लाइट अगर जो है वो स्कैटर हो रही है, राइट, तो पता लगाने में ये मदद करता है ये पैसिफे प्रोजेक्ट की लाइट जो है वो कहां से आ रही है। जैसे कि एस्ट्रोनॉमर्स को पता लगता है वेरियस सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स के बारे में, बॉडीज के बारे में, और इवन ये जो हम लोग को प्रोजेक्ट देखने को मिल रहा है ये वो भी पता लगाया गया कि ये यूनिवर्स जो है वो कैसे बना। तो इन सब चीज़ों की डिटेल भी जो है वो इसके थ्रू मिलती है। तो आपको सिर्फ इतनी सी चीज़ इस टॉपिक में है जो कि आपके काम की है, और कुछ और चीज़ें भी इसमें मेंशन्ड है जो कि उतना इंपॉर्टेंट नहीं आपके लिए। मैं एक बार देख लेता हूँ। बाकी देखो जो मैंने आपको बताया था कि जो क्लाउड्स वगैरह होते हैं, और 20 साल पहले एक इंडियन एस्ट्रोफिजिस्ट थे सुजान सेन गुप्ता, ये भी आपसे एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, जिन्होंने बताया था कि क्लाउड ब्राउन डार्फ वगैरह जो होते हैं, यानी कि जो क्लाउडी डार्फ वगैरह हमें देखने को मिलते हैं कि जो स्पेस में जो मौजूद या एक्स्ट्रा सोलार प्लैनेट्स वगैरह जो होते हैं वो रिफ्लेक्ट ऑफ हो जाते हैं, मतलब कि उनसे जो लाइट आ, आ रही होती है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है, जिससे पता नहीं लगा पाते वो ऑब्जेक्ट कहाँ पर है। तो ये पैसिफे सर्वे जो है इसके थ्रू पता लगाया जा सकता है मिलियंस ऑफ स्टार्स के बारे में, राइट। तो ये चीज़ इसकी हमें देखने को मिलती है। और ये हम लोग को सर्वे कहाँ से कंडक्ट किया जा रहा है, तो साउथ अफ्रीका में हम लोग को एक जगह देखने को मिलती है, साउथ अफ्रीकन एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी, जो कि सदरलैंड के अंदर मौजूद है। तो वहां पर जो है वो ये कंडक्ट किया जा रहा है ये सर्वे। और ग्रीस में ये सर्वे कंडक्ट किया जा रहा है। ग्रीस जो है वो नॉर्थ वाले एरिया को हमारे धरती के नॉर्थ से पूरे स्काई को सर्वे कर रहा है, और धरती के साउथ के स्काई को, स्पेस को सर्वे करने के लिए ये यहाँ पर ग्रीस सॉरी साउथ अफ्रीका हमें देखने को मिल रहा है। साउथ अफ्रीका सदर्न हेमिस्फीयर पर है ना, और ग्रीस आप देखेंगे नदर्न हेमिस्फीयर पे। तो नदर्न हेमिस्फीयर के स्काई को कैप्चर करने के लिए ये मतलब ग्रीस से जो है वो प्रोजेक्ट चल रहा है, सर्वे चल रहा है, और सदर्न हेमिस्फीयर को कैप्चर करने के लिए साउथ अफ्रीका से ये सर्वे चल रहा है। तो ये चीज आपको बस थोड़ी सी पता होनी चाहिए। ये स्टार लाइट जो पोलराइजेशन होता है उसको कैप्चर करने पर ये प्रोजेक्ट फोकस करता है, राइट। और दूर दराज के स्टार जो हैं तो वो कहाँ पर हैं, तो उसका मेजरमेंट करने के लिए जी ए आई ए सैटेलाइट हमें देखने को मिलती है। तो ये सब कुछ चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है। जी ए आई ए सैटेलाइट का मिशन है, थ्री डी मैप जो है वो हमारी गैलेक्सी का उसको बनाना, और साथ ही साथ कि ये ये एवोल्यूशन कैसे हुआ इस गैलेक्सी का, मतलब यूनिवर्स का, तो उस उसके बारे में पता लगाना, उस मिस्ट्री की जो है वो खोज करना। और ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी की एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी मिशन है जी ए आई ए सैटेलाइट, राइट। तो इसके बारे में हमने बात ही कर ली कि ये प्रोजेक्ट जो था वो किन कंट्रीज के बीच का हमें देखने को मिला था। इस प्रोजेक्ट की इंपॉर्टेंस क्या है, तो 14 बिलियन साल पहले से हमें पता है कि यूनिवर्स जो है वो बना है और उसके बाद वो एक्सपेंड होता जा रहा है, कंटिन्यूअसली बढ़ता जा रहा है यूनिवर्स, राइट। तो पता लगाना कि यार ये जो यूनिवर्स में जो कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन जो है वो जो फिलअप होते जा रहे हैं, तो उसका पता लगाना, उसके एविडेंसेस जो है वो फाइंड आउट करना, क्योंकि मिले भी हैं हम लोग को। और मिल्की वे गैलेक्सी में, जैसा कि मैं आपको समझा रहा था अभी कि मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर, एक मिनट रुकिए, मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर हम लोग को बहुत सारे क्लाउड्स हैं डस्ट वाले, राइट, और ये क्लस्टर्स में मौजूद है, और स्टार लाइट इनसे जब पास होती है तो वो स्कैटर हो जाती है, पोलराइज हो जाती है, तो उसका पता लगाना है कि कहाँ से ये लाइट वगैरह आ रही है, तो उसके लिए ये पैसिफे मिशन या प्रोजेक्ट हमें देखने को मिलता है, राइट। इसके मैप का इस्तेमाल किया जाता है, और ये मैग्नेटिक टोमोग्राफी जो मिल्की वे गैलेक्सी में है तो उसका उपयोग करती है मैप वगैरह क्रिएट करने में, और उसके बाद उसके बाद थ्री डी स्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है।
राइट। ये डस्ट जो होती है, मैग्नेटिक फील्ड जो होती है, तो उसका अपनी हमारी गैलेक्सी के अंदर, तो इसके लिए ये हमें देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये सब चीज़ें इसमें मेनली आप लोग को ये सब चीज़ें ध्यान में रखने वाली बात नहीं है। जो हम लोग ने ये जो बनाया है इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं बस। Wide area linear optical polarimeter को, इसकी प्लानिंग हमने 2013 में करी थी जब सक्सेसफुल रोबोपोल एक्सपेरिमेंट सर्वे हुआ था 2012 से 2017 के बीच में। तो उसके बाद फिर हम लोगों ने इस प्रोजेक्ट पर काम कर लिया। और इससे पहले रोबोपोल हुआ करता था, उसके बाद हम लोगों ने वेलोप को शुरू किया, मतलब कि अभी जिस पर हम लोग काम कर रहे हैं। तो ये फोटोमेट्री जो होती है, जिसके बारे में मैं अभी आपको थोड़ी देर पहले बता रहा था, जो कि मेजरमेंट है ब्राइटनेस ऑफ सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स का, कि सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट कहां से आ रही हैं, तो उसको मेजर करने की हम लोग को प्रोसेस देखने को मिलती है, राइट। और वेलोप जो है इसके पास कैपेबिलिटी है कि हंड्रेड्स ऑफ स्टार्स को एक साथ, राइट, नदर्न हेमिस्फीयर पे और सदर्न स्काई पे, क्योंकि पहले जो रोबोपोल जो था वो एक ही हम लोग को एक छोटी फील्ड पर जो है वो स्काई पर मेजरमेंट करता था इन सब लाइट्स का, बट वेलोप जो है वो बड़े स्काई पर, नदर्न हेमिस्फीयर सदर्न हेमिस्फीयर दोनों पर जो है वो मेजरमेंट करने की कैपेबिलिटी रखता है। इसके वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी थोड़ा सा सुन लो बस। तो वेलोप जो है गाइस ये ऑपरेट करता है किस प्रिंसिपल के ऊपर, कि एट एनी गिवन टाइम, किसी भी समय पर the data from a portion of sky under observation will be split into four different channel. कहीं पर भी जो, जैसे कि ये एक, एक एरिया है, इसको चार चैनल्स पर जो है वो डिवाइड कर देता है, राइट। और फिर हर एक पर जो है वो मास्टरी के साथ जो है वो, या फिर आप ये बोल सकते हो कि हर एक पर फोकस करके इमेजेस वगैरह कैप्चर करता है। और depending on the manner in which light passes through the four channel, और जैसे ही लाइट पास होती है इन फोर चैनल से, पोलराइजेशन वैल्यू जो होती है स्टार की वो बना दी जाती है। क्योंकि देखो आप खुद समझो, हर एक चैनल पर बहुत ही बारीकी से जब ये चीजों को कैप्चर कर रहा है, तो एक लाइट यहां से आई, अगर वो यहां पे आके स्कैटर हो जाती तो पता लग जाता है कि स्कैटरिंग कहां से हुई है, तो उससे फिर डायरेक्शन पता लग जाता है कि वो ऑब्जेक्ट जो है वो कहां पर है। तो इस, इस तरीके से जो है ये हमारा इंस्ट्रूमेंट काम कर रहा है, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस मिशन के लिए या इस प्रोजेक्ट के लिए, राइट, पैसिफिक के लिए। और हर एक स्टार जो है गाइस, इसमें चार करस्पॉन्डिंग इमेजेस जो मैं अभी आपको बता रहा था वो स्टिच कर दी जाती है एक साथ, जो कि कैलकुलेट करने में मदद करती है कि जो डिजायर्ड पोलराइजेशन वैल्यू जो है वो उस स्टार की क्या है, राइट। इसके इंस्टॉलेशन की बात करें तो वेलोप जो है गाइस ये 1.3 मीटर का हमें देखने को मिल रहा है, जो कि ग्रीस में इंस्टॉल किया जाएगा, और 1 मीटर का टेलीस्कोप हम लोग को साउथ अफ्रीका में देखने को मिलेगा जिसे इंस्टॉल किया जाएगा, जो कि स्विट्जरलैंड में है, राइट। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया था, राइट। तो ये चीजें हैं जिसके बारे में बस आपको जानकारी होनी चाहिए, और इसी के साथ आज का हमारा टॉपिक फिनिश होता है। और मैं आपको अभी कोर्सेज के बारे में बता देता हूं। तो गाइस हमारे पॉलिटी के कोर्स अवेलेबल है, पूरी पॉलिटी ए टू जेड, मतलब कि इसके बाहर का कुछ नहीं आएगा। और हमारे जितने भी कोर्सेज हैं अगर आप वो लेते हैं तो ये मान के चलो कि उस कोर्सेज से बाहर का और कुछ आपसे पूछा नहीं जाएगा, पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका कोर्स जो है वो कवर करवाया जाता है। तो इस कोर्स को आप ले सकते हैं, पॉलिटी एनवायरनमेंट मैं पढ़ा रहा हूं। और इकोनॉमिक्स का कोर्स आप ले सकते हैं। बेस्ट फैकल्टीज है हमारी, बहुत अच्छे से आपको चीजें समझ में आएंगी। और देखो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल अंधाधुन हमने बोल दिया कि आप आकर पढ़ो, आप डेमो क्लास लो, आप डेमो क्लास एंजॉय करो, पहले डेमो क्लास देखो, डेमो क्लास से आपको समझ में आ रहा है, अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप हो रही है तो क्लास को कंटिन्यू करो। हमारे यहाँ बिल्कुल ऐसा सिस्टम नहीं है। और मेरे तो रेगुलर स्टूडेंट्स होते हैं वो पूरे बंडल में सभी कोर्सेज लेते हैं, क्योंकि उनको पता है कि किस टाइप के कोर्सेज हम लेकर आते हैं। हिस्ट्री का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, सी सेट का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, पूरा वीडियो कोर्स डेमो के साथ और कोर्सेज के साथ आपकी टेस्ट सीरीज भी होती है, मतलब कि क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने के लिए दिए जाते हैं। अलग से एक टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है UPSC 2021 के लिए। साथ ही साथ current affairs के नोट्स बनाने की अब आपको जरूरत नहीं है और टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में डेली लेक्चर्स की पीडीएफ आपको दी जाती है, हैंड आउट नोट्स आपको दिए जाते हैं, वीकली कंपाइलेशन रिवीजन के लिए पीडीएफ का आपको दिया जाता है और आपको मंथली मैगजीन दी जाती है। इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में। एक ऑफर भी है जिस ऑफर को आप ले सकते हैं और current affairs के क्वेश्चंस अगर आपको प्रैक्टिस करने के लिए चाहिए तो वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है। और देखो कोई भी समस्या आ रही है, कुछ भी और पूछना है, मेरा नंबर नीचे लिखा हुआ है nine seven one three अट्ठाईस अट्ठाईस अड़तीस, तो इस नंबर पर आप मुझे जो है वो कॉल कर ली, कॉल नहीं, कॉल नहीं करना, व्हाट्सएप करके या मैसेज करके आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। अब आपकी आंख खराब हो रही होगी कि सर इतनी तेज क्यों जो है वो इसको वो कर रहे हो, तो पता नहीं क्या हो गया, स्लाइड जो है वो स्किप नहीं कर पा रहा हूं मैं, मुझे आपको उस वाले पेज पर लेकर जाना है जिस पेज पे मैं आपको मेंस आंसर राइटिंग की जो प्रैक्टिस हम लोग करवा रहे हैं वो मैं आपको दिखा दूं। अब मैं, मैं इस पेज को आखिरी में लगाने के लिए अब कहूंगा कि इस पेज को आखिरी में लगा दो, रुक जाओ, रुक जाओ, बता देते हैं। चलो तो देखो मेंस आंसर राइटिंग की गाइस आपकी प्रैक्टिस कंडक्ट करवाई जाती है और 70 से ज्यादा क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस करवाई जाती है और इन इस प्रैक्टिस को करके आप बिल्कुल उस लेवल पर पहुंच जाएंगे जिस लेवल पर आपका जो मेंस का आंसर है वो UPSC टाइप का बनने लगेगा। और आपको पर्सनल गाइडेंस दिया जाता है, जीएस 1 2 3 4 सभी इसके अंदर कवर्ड है, UPSC लेवल का असेसमेंट इसमें करवाया जाता है। 50% सीट्स अभी खाली हैं तो आप चाहें तो एडमिशन ले सकते हैं, राइट। इसमें 3 महीने का ये कोर्स है, इंग्लिश हिंदी दोनों का है। मेंस की प्रैक्टिस आपकी बहुत बेहतरीन जो है वो इस कोर्स के अंदर करवाई जाएगी। बिल्कुल आप हर एक मतलब आंसर के बाद आप में खुद ब खुद इंप्रूवमेंट जो है वो आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि देखो prelims is not a game, prelims तो हो, होता ही नहीं है। इस एग्जाम की तैयारी जो होती है वो मेन सेंट्रिक होती है और जो, जो तैयारी मैं आप लोग की करवाता हूँ। तो चलो फिर अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.